Hello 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 everyone, आवाज आ रही है अभी? फाइनली चालू हुआ। अथर्व गावली म्हणतोय चला निघा पिक्चर बघा। <laughs> नको रे बाबा, पिक्चर विक्चर नाही, Chemistry लेक्चर बघा, आ जाएगा मजा धमाकेदार तरीके से। जस्ट वेट अ मिनट, अकेला ही घर में हूँ, टेंशन मत लो। इसके लिए अकेला सब सेटअप कर रहा था ना, दस मिनट लग गया पूरा सेटअप करने में। I am really sorry for this, but let's begin. चलो शुरुआत करते हैं। सभी अपने फ्रेंड्स को शेयर मार दो एक बार, एंड then again start करते हैं। जस्ट रुको एक मिनट, सामने आता हूँ अभी। एक्चुअली वो टेक्निकल इशू बहुत ज़्यादा होते रहता है ना यार, थोड़ा समझा करो, हमेशा ऐसे थोड़ी लेक्चर कैंसिल हो जाएगा। आंडू पांडू समझाएगा। <laughs> देखो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं अकेले हो घर पे। <laughs> अरे बाबा अकेले मतलब अकेले सेटअप कर रहा हूँ, हेमंत भाई गए रहेंगे उधर पे जिम वगैरह में। ठीक है चलो ओके, बहुत बढ़िया मानस पाठक, थैंक यू। चलो ठीक है, तो शुरुआत करते हैं फिर आज के इस प्यारे से लेक्चर की। और बैटरी बीच में धोखा ना दे जाए कहीं, एक मिनट रुको, हाँ अभी थोड़ा सा स्क्रीन ब्लैक हो जाएगा, बैटरी चेंज कर रहा हूँ। चलो ठीक है, okay fine, now everything is fine, everything is fine. चलो सो वेलकम बैक। अरे लाइव चैट देखने के लिए मोबाइल किधर लगाने का है? <laughs> आज एकदम एक मिनट रुक जाओ रे बाबा, ठीक है, जस्ट एक मिनट। ओके लाइव चैट का फिर रिप्लाई नहीं दे पाऊंगा मैं, इधर लगा देता हूँ। ठीक है, अकेला हूँ ना यार, तो ऐसा खतरनाक वाला लॉन्चिंग ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि इधर मेरे को मैनेज भी करने का है और उधर चलाने का भी है, तो दो दो चीज़ें एक साथ कैसे होंगी, थोड़ा सा भावनाओं को समझो मेरे, ठीक है। चलो सो एक मिनट, एक मिनट, बस एक मिनट थोड़ा सा रुक जाओ, फिर शुरू करता हूँ। इतना लेट नेक्स्ट टाइम से नहीं होगा, कैसा ना आज अकेला पड़ गया ना, इसलिए थोड़ा सा लेट हो गया। चलो ठीक है, तो शुरू करता हूँ, रुक जाओ एक मिनट, बस रुक जाओ एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुक जाओ।
ठीक है, चलो ओके। सो फाइनली लेक्चर शुरू हो गया है, तो स्टार्ट करते हैं अब। तो बराबर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है सब कुछ? एवरीथिंग इज फाइन और not? Welcome back again to new Indian era. चलो सो चलो शुरुआत करते हैं। एक साल बाद Chemistry की शुरुआत अगेन अपने प्यारे से प्लेटफॉर्म NEW INDIAN ERA के अंदर। तो आज पढ़ेंगे अपन Chemistry, है ना? क्या बात है, सीटी में मार्क्स निकालना है तुम लोग को। 50 मार्क्स का Chemistry इतना छोटा सा जान है और उसमें भी इतना सारा हवाल मचा के रखा हुआ है चीजों का। ठीक है, तो आज का जो लेक्चर है एकदम धमाकेदार होगा। टाइम तो 9 बजे हो गए, 9 बज गया यार। मैं जानता हूं तुम सबको खाना पीना बहुत कुछ खाना रहेगा, मैं भी अभी तक खाया नहीं हूं। तो जितना आज कवर करना होगा ना उतना कवर करेंगे। और हाँ, रिड्यूस्ड सिलेबस नहीं करेंगे, और जहां से ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते उन टॉपिक्स को नहीं करेंगे, और उन्हीं चीजों पे फोकस करेंगे जो सीटी बेस्ड है। और बहुत से ढेर सारे न्यूमेरिकल करेंगे, बहुत से एमसीक्यू सॉल्व करेंगे और कॉन्सेप्ट पे भी ध्यान देंगे। ठीक है, तो चलो एक बार फटाफट सारे लोग आ जाओ। मैं चैट तो नहीं देख पा रहा हूं, मोबाइल लगाया है बाजू में, लेकिन इसमें इंटरनेट का इतना इश्यू है, मैं क्या बोलूं। इधर का कनेक्शन इधर चलेगा कि उधर चलेगा, इधर चलेगा, तीन तीन डिवाइसेस कनेक्टेड है, तो ये कुछ भाव ही नहीं दे रहा इंटरनेट का। ठीक है, तो मैं बार बार इधर लैपटॉप को थोड़ा घुमा देता हूँ इधर पे, एंड फिर मैं सारे के सारे चीजों को देखता हूँ। ठीक है, सो समवन इज सेइंग भावना कौन है? <laughs> अरे भाई भावना को मैं भी नहीं जानता, मेरी जिंदगी में भी भावना होना नहीं है। चलो ठीक है, तो अभी शुरुआत करते हैं। सभी अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो इस सेशन को। फिर चलिए, तो गाइस आज ना एकदम बेसिक से और थियरी कम न्यूमेरिकल पूरे के पूरे लेक्चर की शुरुआत करेंगे। पहला चैप्टर है हमारा सॉलिड स्टेट। वैसे वेटेज एंड ऑल तो तुम जानते ही रहोगे, अगर तुम्हें पूरे Chemistry के वेटेज की जरूरत होगी तो डेफिनेटली मैं उसकी एक अलग सी वीडियो बना दूंगा with proper strategy and plannings कि कितना वेटेज किधर का है। लास्ट 45 डेज बचे हैं गाइस, तो तुम सबको भी पता है कि लास्ट जब हमारे पास टाइम होता है तो इस वक्त हम ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और ज्यादा से ज्यादा हम लोग न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ना क्या है ना कि हमारे महाराष्ट्र के प्यारे बच्चे जिन्होंने पूरी 11वीं और 12वीं बिताई लॉकडाउन में, जिन्हें कुछ पता ही नहीं है, थियरी का आता पता कुछ उन्हें है नहीं, तो ऐसे कैसे तुम सीटी के एग्जाम को फेस करोगे? ठीक है, तो इसके लिए थियरी भी मैं रिवाइज करने की पूरी कोशिश करूंगा फटाफट, एंड न्यूमेरिकल्स भी फटाफट लेने की कोशिश करूंगा। आप लोग को पूरी हैंड रिटन नोट्स मिल जाएगी, इसकी जवाबदारी मेरी है।
ठीक है, आज हम टॉपिक को खत्म करने की कोशिश करेंगे, नहीं खत्म होगा तो कल भी एक लेक्चर ले लूंगा, it's okay, fine, let's begin, शुरू करते हैं। ठीक है, तो यार चलो फटाफट, खुल जा, खुलेगा नहीं क्या, अभी भी शर्मा रहा है। ठीक है, चलो ठीक है, तो देखो यार शुरुआत करते हैं, फिर स्टार्ट करेंगे शुरुआत से। तो सॉलिड स्टेट हमारा एक चैप्टर है Chemistry का। Chemistry तो तुम्हें पता ही है, study of chemicals and molecules, atom science and their bonded, जो चीजें होती हैं, तो ये सब तुम्हें मालूम है। तो यार जब भी सॉलिड स्टेट की बात आती है, ये हमारे चैप्टर का नाम है, जब भी स्टेट की बात आती है तो हमें तुरंत ही ना स्टेट्स ऑफ मैटर, जो हमारे मैटर के स्टेट होते हैं ये हमें याद आते हैं। और मैटर के जो स्टेट्स है वो तीन है, वैसे पांच हैं, प्लाज्मा विज्मा की हमें स्टडी नहीं करनी, सीटी एग्जाम निकालना है, ज्यादा ज्ञान नहीं देना इधर पे। ठीक है, तो एग्जैक्टली तीन हमारे यहाँ पे स्टेट्स ऑफ मैटर है, सॉलिड, गैसेस एंड हमारा तीसरा है लिक्विड। ठीक है, चलो अब जरा थोड़ी सी इनकी इंपॉर्टेंट बातें कर लेते हैं। मैटर के अंदर जो तीनों स्टेट्स ऑफ मैटर हैं, जिनमें से हमें सबसे ज्यादा इस स्टेट की बात करनी है आज के इस प्यारे से चैप्टर में। आप लोग ने क्लास इलेवेंथ के अंदर गैसेस के बारे में अच्छे से पढ़ा है और लिक्विड के बारे में भी बहुत अच्छे से पढ़ा है क्लास इलेवेंथ के अंदर Chemistry में। ठीक है, फिजिकल Chemistry के अंदर ही पढ़ा है, ऐसी बात नहीं है। तो यार जो सॉलिड स्टेट है, तो थोड़ी सी सॉलिड के बारे में चीजों को जानते हैं। आप लोग ऑलरेडी सॉलिड के बारे में क्लास नाइन्थ एंड एट्थ में बहुत ज्यादा चीजें पढ़ रखे हो। तो सॉलिड के अंदर की जब चीजें आती हैं तो क्या-क्या पढ़े हो इसके अंदर। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात तो आपने यही पढ़ा होगा कि strong intermolecular force of attraction. क्या पढ़ा है? Strong intermolecular force of attraction. इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब एक ही चीज होती है कि भाई दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। फॉर एग्जाम्पल अगर तुम्हारे पास एक आयरन है, तो अगर इस आयरन के छोटे से टुकड़े को साइड में लेते हो तो ये एग्जैक्टली किस तरीके से इसके अंदर बॉन्डिंग होगी, तो जो भी मॉलिक्यूल्स होंगे वो बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट तरीके से एक दूसरे से बॉन्डेड होते हैं। ये तुमने सॉलिड के अंदर चीजों को पढ़ रखा है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीजें होती है, इनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, हाई बॉइलिंग पॉइंट होता है, तुम इन्हें जल्दी से पिघला नहीं सकते हो। ये छोटी मोटी चीजें तुम जानते हो जो कि तुमने बचपन में पढ़ रखी थी। ठीक है, अब हम थोड़ी सी बात करेंगे कि सॉलिड स्टेट की जब हम बात करते हैं, एक ऐसा स्टेट्स ऑफ मैटर जो सॉलिड है। आधे बच्चे को तो इधर ये भी नहीं पता होगा मैटर क्या होता है। कसम से कहता हूं बुरा मत मानना, सीटी का एग्जाम देने आओ, चलो बताओ जरा कमेंट बॉक्स में मैटर क्या है। <laughs> आधे लोग को यही नहीं पता, चलें सीटी एग्जाम देने। कसम से कहता हूं अस्सी परसेंट लोग को मैटर का मीनिंग नहीं पता। बताओ जरा चैट बॉक्स में एक बार मैटर क्या होता है। क्या गुंडा बनोगे यार, ऐसे गुंडा बनोगे तुम लोग। देखता हूं जरा मैं चैट, बोलो जरा, हे एवरीवन, मैटर मतलब क्या होता है? <laughs> Something which has some mass. Okay, अरे नहीं नहीं, बाकी के लोग बता पा रहे हो। अच्छा सोलह सौ लोग देख रहे हो और उसमें से कितने लोग आंसर दे रहे हो वो मैटर करता है। एक बंदा बोल दिया मेरे को नहीं पता, गिव अप कर दिया सीधा। अरे भाई सिंपल सी बात है, मैटर एक ऐसी चीज जो स्पेस ऑक्यूपाई करता हो। हिंदी में शुद्ध बता रहा हूं, सुन ले भाई। ये सपोज दैट एक चीज है, इसको कहीं रख दिया, स्पेस ऑक्यूपाई कर लिया। फिजिक्स में भी पढ़ा रहेगा यार, मैटर नहीं जानता, Chemistry का घंटा पड़ेगा, ठीक है कोई ना, <laughs> जान लो। Matter is the things which occupies space and having some mass, ध्यान रखना, अब तो जान लो। तो सॉलिड स्टेट की बात करते हैं, आ जाओ जरा यहां पे। तो सबसे पहले जो कि इंपॉर्टेंट चीज है, please listen carefully. Solid state के अंदर जो शेप होते हैं, सारे के सारे सॉलिड का शेप होता है वो फिक्स्ड होता है, ठीक है। ऐसा मत बोलना कि भैया काट देता हूं तो, तो फिर वो इरेगुलर शेप हो जाता है, नहीं भाई ऐसे नहीं होता। जो वॉल्यूम की बात करते हैं ये भी प्रॉपर और फिक्स्ड होते हैं, मतलब डिफाइंड है, इसकी वॉल्यूम भी डिफाइंड होगी, फिक्स होगी। अब इतनी सी शक्कर लोगे उसके अंदर दाना कितना वॉल्यूम रहेगा वो फिक्स रहेगा। टेम्परेचर, तो अगर मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट ऑलरेडी तुम्हें बता दिया है मैंने, ठीक है, ये ध्यान देना। प्रेशर की बात करेंगे तो प्रेशर में जो सॉलिड होता है वो इनकॉम्प्रेसिबल होते हैं, मतलब जल्दी से तुम सॉलिड को कभी भी कॉम्प्रेस नहीं कर सकते, लिखने नहीं जमा इधर पे। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन जो होता है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है। जिस इस अब देखो मान लो दो पार्टिकल तुम्हारे पास हैं और वो ज्यादा एक दूसरे से ऐसे अट्रैक्टेड है, तो इनको जल्दी तोड़ पाओगे क्या? नहीं। तो तोड़ने के लिए हीट दी जाती है कभी भी Chemistry के अंदर, इतना ध्यान रखना। तुम आगे चल के एंथैल्पी के बारे में पढ़ोगे, मैं पढ़ाऊंगा भी। तो कभी भी जब दो मॉलिक्यूल को तोड़ते हो तो ज्यादा तुम्हें अमाउंट ऑफ हीट उसको प्रोवाइड करनी पड़ती है, और यही point of heat, point of temperature define करता है मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट। अलग अलग सिचुएशन में किसी चीज को बॉइल करने वाला पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट होता है, उस टेम्परेचर को, उस पॉइंट ऑफ टेम्परेचर को बॉइलिंग पॉइंट। फिर ऐसे मेल्टिंग पॉइंट, तो किस पॉइंट ऑफ टेम्परेचर में कोई भी चीज मेल्ट होती है या किस पॉइंट ऑफ टेम्परेचर पे कोई भी चीज बॉइल होती है, that point of temperature is nothing but the melting and boiling point respectively, ठीक है। इस बात को थोड़ा समझ के रखना। तो ये सारा का सारा melting and boiling point depend होता है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के बीच में। What is the meaning of intermolecular force, यानी दो मॉलिक्यूल के बीच का फोर्स। ये थोड़ा बच्चों जैसा बता दिया मैंने, इसको थोड़ा सा ध्यान रखना। चलिए थोड़ी सी आपको नोट्स की शेयर कराता हूं, फिर उसके बाद यहां पे वापस से आता हूं। तो One Shot नोट्स है जो सॉलिड स्टेट की, इसके अंदर जो स्टार्टिंग का क्रिस्टलाइन सॉलिड है और एमॉर्फस सॉलिड है, ये वाला पार्ट जो है ये तुम्हारे में रिड्यूस्ड है। मतलब तुमने इतना देखा होगा कि जो सॉलिड, जो सॉलिड एग्जैक्टली है, जब भी तुम सॉलिड स्टेट की पढ़ाई करोगे, ठीक है, तो कभी भी एक बात ध्यान देना, इसके अंदर, इसके अंदर तुम ना बहुत सारे पार्टिकल्स की पढ़ाई करोगे कि एग्जैक्टली पार्टिकल्स किस तरीके से अरेंज्ड होती हैं। अब फॉर एग्जांपल अगर तुम्हारे सामने एक ग्लास है और ग्लास के अंदर बहुत सारी चीनी शक्कर रखी हुई है, तो इसमें से ना एक शक्कर का जो दाना है इस तरीके से क्यूबिकल फॉर्म में होगा, एक शक्कर का जो दाना है वो क्यूबिकल फॉर्म में होगा। ये मान लो शक्कर होती है ना चीनी, जिससे चाय में जो डालते हो, सपोज ये है, तो ये किस चीज से बना है, इसके अंदर अगर छोटे छोटे पार्टिकल्स है तो वो किस तरीके से पैक्ड हैं, तो तुम इंपॉर्टेंटली इसके पार्टिकल के पैकिंग की स्टडी करते हो, एग्जैक्टली पार्टिकल किस तरीके से अरेंज्ड हैं, इन सब की स्टडी तुम सॉलिड स्टेट में करते हो। ये तुम्हें ना मेन लेक्चर में भी किसी ने नहीं बताया होगा, ठीक है। आखिरकार इसमें पार्टिकल कौन कौन से होंगे, तो या तो पार्टिकल एटम होगा, या तो वो आयन होगा, या तो वो मॉलिक्यूल होगा। तो इन चीज को ध्यान देना, कुछ भी हो सकता है। अब ऐसे ही अगर एटम से कोई सॉलिड बनता है, अगर एटम से कोई सॉलिड बनेगा, उसको आगे मैं और अच्छे से पढ़ाऊंगा, वो फिलहाल कोवेलेंट सॉलिड के अंदर जाएगा। कोई अगर आयन से बनेगा तो वो आयोनिक सॉलिड कहलाएगा, इसे मैं आगे अभी अच्छे से और डिटेल में बताऊंगा। अगर कोई मॉलिक्यूल से बनता है तो वो मॉलिक्यूलर सॉलिड कहलाएगा। तो कोई भी पार्टिकल आ सकता है यार, कोई भी पार्टिकल से कोई भी सॉलिड बन सकता है। तो ये चीजें तुम्हें पता होंगी, अभी मैं और आगे अच्छे से इसको बताऊंगा, सब्र करो मेरी जान, समझ लेना थोड़ा सा। तो सॉलिड स्टेट के अंदर बेसिकली पार्टिकल्स के नेचर, उनके बिहेवियर किस तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, किस तरीके से बॉन्डेड हैं, किस तरीके से एग्जैक्टली बॉन्ड क्रिएट करते हैं, किस तरीके से उनकी पैकिंग एफिशिएंसी है, है ना, कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है चीजों का, क्या क्या डिफेक्ट्स हैं, इन सब की स्टडी हम सॉलिड स्टेट में करेंगे। और इसी पार्टिकल से रिलेटेड सारे के सारे जो भी टाइप्स ऑफ सॉलिड है उन सब की स्टडी करते हैं। तो आ जाओ फिलहाल हमारे प्यारे से इस नोट्स के अंदर। तो यहां पे मैं आप लोग को सीधे से दिखाता हूं सबसे इंपॉर्टेंट, बाकी की चीजें तो तुम्हारे में रिड्यूस्ड है, जो बाकी की चीजें वो तुम्हारे में रिड्यूस्ड है। रिड्यूस्ड इन द सेंस कौन सी चीजें, क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमॉर्फस सॉलिड की जो चीजें हैं वो रिड्यूस्ड है, वो एग्जाम में नहीं आएगा। तो जब भी तुम सॉलिड स्टेट की इंपॉर्टेंट बात करते हो तो दो टाइप के सॉलिड स्टेट की तुम बात करोगे। पहला है अमॉर्फस, फटाफट ले रहा हूं क्योंकि टाइम अपने पास बहुत कम है। दूसरा है क्रिस्टलाइन, और लेना सारी चीजें हैं तो क्रिस्टल एंड क्लियर कॉन्सेप्ट के साथ सारी चीजों को लेना है, इसलिए। तो एमॉर्फस वाले में क्या आता है, एग्जांपल सिंपल सा देता हूं। तुमने कभी आटा देखा है? आटा, अरे फ्लोर, फ्लोर वो एमॉर्फस सॉलिड का एग्जांपल है। क्या होता है आटे में, आटे को ऐसा किधर भी डाल दो तो कोई भी फिक्स्ड शेप है क्या इसका, कोई भी फिक्स्ड शेप है क्या? नहीं है, ठीक है। इसका कोई definite melting and boiling point है क्या? नहीं है, समझ रहा है, कुछ भी नहीं है इसमें। और लेकिन क्रिस्टलाइन में क्या होता है, शक्कर का वो जो दाना होता है ना, तुमने चीनी, चीनी देखा है क्या कोई शुगर, तो वो उसका फिक्स्ड शेप होता है, फिर उसके बाद fixed melting and boiling point होता है, परफेक्टली अलाइंड पूरे के पूरे पार्टिकल्स होते हैं, फिर इसके अंदर लॉन्ग रेंज पार्टिकल्स का अलाइनमेंट होता है। तो ये सारी चीजें क्रिस्टलाइन एंड अमॉर्फस में है। ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि बिना ये जाने तुम कभी भी क्रिस्टलाइन सॉलिड के टाइप्स को नहीं समझ पाओगे, ठीक है गाइज। ये जो मैं बोर्ड में लिख रहा हूं तो मेरे शब्दों पे ज्यादा ध्यान देना, क्योंकि इस वक्त तुम्हें चीजों को ग्रेस्प करना है। लिखा हुआ नोट्स मैं तुम्हें अच्छे से दे दूंगा जो कि तुम्हें टेलीग्राम में मिल जाएगा। तो ये जो लिख रहा हूं इसको लिखने के चक्कर में पढ़ो, अच्छी बात है, तुम्हारी मर्जी, जो मैं बोलता हूं वो भी लिख लो, वो भी अच्छी बात है। बट फाइनली मैं इसकी नोट्स दूंगा, प्रॉपर हैंड रिटन नोट्स बनाया है, वो अलग से तुम्हें दूंगा जिससे तुम पढ़ सकते हो, उसकी चिंता मत करो।
ठीक है, चलो अब हम सीधे तुम्हारे बुक में आ जाओ, फटाक से तुम्हारे टेक्स्ट बुक में चले जाओ, और बुक में जाने के बाद सीधा अब बात करते हैं सॉलिड स्टेट के मेन टॉपिक की, जो रिड्यूस सिलेबस नहीं है, जहां से तुम्हारा चैप्टर की शुरुआत होती है। तो पहला है आइसोमॉर्फिज्म, इधर चल इधर चल इधर चल, और दूसरा है पॉलीमॉर्फिज्म। चलो थोड़ी सी इनकी बात कर लेते हैं कि आखिरकार ये क्या कहलाते हैं। तो दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, पहली है आइसोमॉर्फिज्म और दूसरी है पॉलीमॉर्फिज्म। चलो जरा यहां पे ध्यान देना, आइसो मतलब होता है सेम, मॉर्फिज्म मतलब होता है स्ट्रक्चर, और पॉली मतलब मैनी, मॉर्फिज्म मतलब होता है स्ट्रक्चर। चलो इसकी बात करते हैं फटाफट, यहां पे जरा देखो तो सेम स्ट्रक्चर मतलब कोई भी एक सिंगल सब्सटेंस, कोई भी एक सिंगल सब्सटेंस सेम स्ट्रक्चर दिखाता हो, सेम स्ट्रक्चर दिखाता हो, same structure in the sense उसका एटॉमिक रेशियो जो बनेगा वो सेम होगा। एमसीक्यू पॉइंट याद रखना, इसका एमसीक्यू भी कराऊंगा। और अगर पॉलीमॉर्फिज्म की अगर हम बात करते हैं तो पॉली मतलब मेनी, मतलब एक सिंगल सब्सटेंस, अभी एग्जांपल भी दूंगा, सिंगल सब्सटेंस मैनी स्ट्रक्चर्स दिखाता है, बहुत से स्ट्रक्चर्स दिखाएगा। समझा अच्छे से, इस बात को ध्यान देना, एटॉमिक रेशियो डिफरेंट रहेगा। तो अब यहां पे देख लो फॉर एग्जांपल के लिए, जैसे कि एनएफ या MgO, magnesium oxide and all, ठीक है। और पॉलीमॉर्फिज्म के अंदर क्या होता है, सिंगल सब्सटेंस रहेगा, वो बहुत से स्ट्रक्चर्स को शो करता है। समझ गया ये दोनों बातें? किसी बच्चे को कोई डाउट है क्या? हेलो एवरीवन, एनीबॉडी? थोड़ा सा डाउट रहेगा तुरंत बता देना। चलो तो ये दोनों चीजों को अच्छे से याद रखना, एग्जाम्पल एग्जाम्पल देख लो, कैल्शियम कार्बोनेट दुनियादारी। पॉलीमॉर्फिज्म के बारे में थोड़ी सी और एक्स्ट्रा बात बताना चाहूंगा, इसके अंदर ना बहुत से बहुत से सिलिका के divided part like alpha quartz, फिर बीटा क्वार्ट्ज, फिर उसके बाद क्रायो, कहां गया, बैक भी नहीं होता ये, ठीक है, क्रिस्टोबलाइट, ये सब नाम है, ठीक है, ये सब नाम है। आ जाओ इनको दिखाता हूं, ये सब नाम है। अल्फा क्वार्ट्ज लोग को भाव नहीं देने का, इनका सिर्फ नाम है। सिलिका, सिलिका का फुल फॉर्म क्या होता है, मतलब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला SiO2। ये छोटे छोटे क्वेश्चंस 2016, 17, 18 के mht cet के एग्जाम में इस टॉपिक से आया है। तो पॉलीमॉर्फिज्म में जैसे सिलिका तो SiO2 एक ही है ना, लेकिन इसके डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स हैं। Silica alpha quartz, beta quartz, cristobalite, अलग अलग फॉर्म में ये पाया जाता है। तो इस चीजों को थोड़ा सा ध्यान रखना, हटा रहा हूं मैं, कहीं चाहिए तो लिख लो कहीं पर भी, जो कि तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी नाम और दिया है, कैल्साइट, फिर एरागोनाइट, जो जो याद करना है कर डालो, मेरा क्या जाता है, तुम्हारी मर्जी, इसमें तुमको फायदा है। तो आज मैं तुम्हें दिखा देता हूं, थोड़ा सा इसका स्ट्रक्चर दिखा देता हूं, है कि नहीं है।
हाँ देखो यहाँ पे, ये देखो, इसकी बात कर रहा था मैं। तो ये है क्रिस्टोबलाइट, ये है अल्फा क्वार्ट्ज, ये है बीटा क्वार्ट्ज, ये सब सिलिका से डिवाइडेड होके बने हैं। Silica is a single substance जो कि डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में है, यानी this is the example of polymorphism. Poly means many, morphism means structure. तो याद है तो आबाद है, भूल गए तो बर्बाद है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब हम बढ़ेंगे टाइप्स ऑफ सॉलिड की तरफ। मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रहा है? सब लोग चैट में फटाफट बताओ, जल्दी बोलो, फटाक से जल्दी बोलो। ये सारी चीजें तुम्हें ना जीवन में कभी ट्वेल्थ के लेक्चर में किसी ने नहीं बताया होगा, जो तुम यहां पे सीखने जा रहे हो। चलो ठीक है, अब ये जो टाइप्स ऑफ सॉलिड है इस टेबल में मैं आऊंगा, लेकिन उसके पहले तुम्हें दुनिया दिखाऊंगा। चलो ठीक है, आ जाओ, लेके चलता हूं। कहां चला जाते हो भाई तुम, ऐसे गायब मत किया करो, तुम्हारे बिना जिंदगी अधूरी है, तुम ही तो हो बोर्ड मेरे प्यारे से। चलो ठीक है, यहां देखो अभी तो थोड़ा, थोड़ा सा देखो, मैंने तुमको बताया था कि सॉलिड स्टेट के अंदर दो चीजें थी, एक था एमॉर्फस सॉलिड और दूसरा था क्रिस्टलाइन सॉलिड। अभी एमसीक्यू लूंगा, सब्र करो। क्रिस्टलाइन सॉलिड के अंदर चार चार टाइप हैं। एमॉर्फस सॉलिड इज रिड्यूस्ड, नहीं आएगा। क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होता है वो भी रिड्यूस्ड है, बट उसके टाइप्स दिया है। वाह रे महाराष्ट्र बोर्ड, क्या बात है। <laughs> उसका बारे में रिड्यूस कर दिया, उसका टाइप्स दे दिया। मतलब तुम यही नहीं जानते कि इंसान कौन है, लेकिन ये जानते हो कि मेल और फीमेल होता है। <laughs> कुछ भी। तो क्रिस्टलाइन सॉलिड के अंदर आयोनिक सॉलिड पहला पार्ट है, इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल समझेंगे, यहीं पे बता दूंगा, यहीं पे लिखवा दूंगा, सब्र करो। दूसरी चीज क्या है, कोवैलेंट क्रिस्टल नेटवर्क। तीसरी चीज क्या है, कोवैलेंट क्रिस्टल नेटवर्क के बाद मॉलिक्यूलर सॉलिड। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, सबसे लास्ट वाला जो कि वेरी इंपॉर्टेंट, मेटालिक सॉलिड। चलो आ जाओ फटाफट सबके बारे में समझते हैं। The first one is the ionic solid. जीवन में कभी क्लास टेंथ स्टैंडर्ड में चैप्टर नंबर आठ metallurgy, chapter number nine carbon compound, chapter number two classification of element पढ़ा है? नहीं पढ़ा। क्लास इलेवेंथ में chapter number eleventh electrostatic chapter, current electricity, इन सब के बारे में कुछ जानते हो? नहीं जानते हो। तो कैसे पता होगा व्हाट इज आयन? और जब यही नहीं पता कि आयंस क्या होते हैं तो जिंदगी में कैसे तुम किसी और क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे? कोई ना, आ जाओ अपन सबसे पहले आयोनिक सॉलिड की थोड़ी सी बात करेंगे, फिर उसके बाद अपन कुछ एमसीक्यूज, जब, जब ये हमारा पूरे चारों के बारे में पढ़ लूंगा ना तब एमसीक्यू लूंगा, ठीक है, इस टॉपिक से रिलेटेड, क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड चार एमसीक्यू आ चुका है अब तक बोर्ड में। तो सबसे पहले किसकी बात करेंगे? हट जा, परेशान कर रहे हैं। आयोनिक सॉलिड, तो सबसे पहले किसकी बात करेंगे? देखो हम रिवीजन कर रहे हैं, कोई बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आने वाला। तो आयोनिक सॉलिड से पहले थोड़ी सी आयन्स के बारे में बात कर लेते हैं। जब तुमको ये पता होगा वो ऑटोमेटिकली तुम्हें समझ में आ जाएगा। तो आयंस दुनिया जानती है दो टाइप के होते हैं, कटायन और अनायन। कटायन पॉजिटिवली चार्ज होता है, अनायन निगेटिवली चार्ज होता है। फिलहाल ये बनते कैसे हैं? तो ये बाय लॉसिंग द इलेक्ट्रॉन, और ये कैसे बनता है? बाय गेनिंग द इलेक्ट्रॉन, मतलब कोई इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा, electron as it is negative होता है, कोई गेन करेगा तो वो चीज, वो पार्टिकल, वो सब्सटेंस, वो एलिमेंट अनायन बन जाएगा, negatively charged. For example chlorine minus तुम जानते हो अनायन है, और सोडियम प्लस कटायन है, बचपन में पढ़ रखा था ये सारी चीजें। अब तुम बताओ, हम दुनिया जानते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर क्लास इलेवेंथ में भी पढ़ा होगा, कुलम्स लॉ के बारे में तुम जानते हो। कुलम्स लॉ जो कि एग्जैक्टली होमोलोगस है ग्रेविटेशनल फोर्स से, उसका फोर्स का जो एग्जांपल होता है। तो ये थोड़ा फिजिक्स में ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि मैं फिजिक्स भी तुम्हें बता सकता हूँ, कोई इशू की बात नहीं है। तो सोडियम और क्लोरीन की जब बात करते हैं तो ये हम इसके बाद बच्चों नहीं करेंगे, Na मिलाया, Cl मिलाया, NaCl मिल गया जो कि <laughs> नमक होता है। हम फिलहाल बात करेंगे जब भी कभी भी पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज पास में आते हैं तो इनके बीच में कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, कमेंट बॉक्स में बताओ। तो मैं बताता हूं, पहली बात, पहली बात कुलम्ब फोर्स जिसे तुम कहते हो, और कुलम्ब फोर्स अगर नहीं कहना तुम इसे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी कह सकते हो, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है, इससे स्ट्रॉन्ग कुछ नहीं होता। मुझे फटाक से चैट बॉक्स में बताओ दुनिया का सबसे वीकेस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कौन सा होता है, चैट बॉक्स में बताओ दुनिया का सबसे, जल्दी बताओ दुनिया का सबसे वीकेस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कौन सा है, बताओ भाई। अरे कोलंबिया मत लिख देना। चलो तो अब यहां से तुम लोग रिलेट करना। देखो भाई, सॉलिड स्टेट के अंदर किसकी स्टडी होती है, पार्टिकल की। तो इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कौन सा होगा, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कौन सा होगा, आयन्स, क्योंकि आयोनिक सॉलिड है। दूसरी चीज, अब आयन्स है तो इसमें माइनस प्लस होता है, तो जो अपोजिट चार्जेस होंगे, जो अपोजिट चार्जेस होंगे वो किस फोर्स के थ्रू अट्रैक्टेड होंगे, थ्रू द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। चलो लॉजिक लगाने का, लॉजिक लगाने का, ये सब ऐसे रटना नहीं रहता, लॉजिक लगाने का। सिर्फ एक चीज याद करो, आयोनिक सॉलिड के अंदर जो भी ये सॉलिड रहेगा, जो भी ये सॉलिड रहेगा, इस सॉलिड के अंदर जो पार्टिकल्स होंगे वो आयन्स होंगे। आयन्स में अपोजिट चार्जेस होता है, दो चार्जेस के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहेगा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहेगा। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। तो नेक्स्ट लॉजिक क्या बनेगा कि जो दो मॉलिक्यूल्स होंगे वो बहुत ज्यादा अट्रैक्टेड रहेंगे, और जब बहुत ज्यादा अट्रैक्टेड रहेंगे तो इनको तोड़ना बहुत मुश्किल है। जब इन्हें तोड़ना बहुत मुश्किल है तो इसका मतलब इनका मेल्टिंग और इनका बॉइलिंग पॉइंट जो होगा वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होगा, मतलब इसे तुम ब्रेक नहीं कर सकते। तीसरी बात, ये जो सॉलिड होगा वो बहुत ज्यादा हार्ड होगा और ब्रिटल भी होगा। याद है तो आबाद है, भूल गए तो बर्बाद है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इसकी सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, जो सॉलिड होता है, जब कभी भी आयोनिक कंपाउंड सॉलिड फॉर्म में रहेगा और या लिक्विड फॉर्म में रहेगा, तो जब ये सॉलिड फॉर्म में रहेगा तो ये नॉन कंडक्टर बन जाता है। नॉन कंडक्टर, नॉन कंडक्टर बोले तो क्या, जिसमें से कोई इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती। और जब लिक्विड फॉर्म में होता है तो ये कंडक्टर बन जाता है। तो कभी भी इससे एमसीक्यू आ सकता है, क्योंकि तुम एक ही चीज पे फोकस करोगे। और इसके दो फॉर्म होते हैं, आयोनिक सॉलिड अगर सॉलिड है तो नॉन कंडक्टर, लिक्विड है तो कंडक्टर। अरे भाई इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में नहीं पढ़ा क्या? इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में मॉल्टन एनएसीएल पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? मॉल्टन एनएसीएल से बैटरी में से हम लोग क्या बनाते हैं, हम लोग करंट प्रोड्यूस करते हैं। तो वो एनएसीएल क्या है, आयोनिक कंपाउंड है। और आयोनिक कंपाउंड लिक्विड फॉर्म में जब रखोगे तो गुड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, और नहीं रखोगे तो गुड कंडक्टर नहीं होता है। तो याद है तो आबाद है, भूल गए तो बर्बाद है। तो आयोनिक कंपाउंड याद है, मतलब आयोनिक सॉलिड हमारा खत्म हो गया। इस चीज को याद रखना, एग्जाम्पल KCl, NaCl, सब याद रखना। चलो नेक्स्ट की तरफ चढ़ते हैं। अब इसके बाद कौन सा बना, कोवेलेंट क्रिस्टल नेटवर्क। नेटवर्क से क्या समझ में आता है, देखो तो नेटवर्क से यह समझ में आता है कि जो भी पार्टिकल्स होंगे इसके अंदर, जो भी पार्टिकल्स होंगे वो कैसे होंगे, कंटिन्यूअस अरेंजमेंट में होंगे। कंटिन्यूअस अरेंजमेंट में होंगे, मतलब एक पार्टिकल, दूसरा पार्टिकल, तीसरा पार्टिकल, चौथा पार्टिकल, पांचवा पार्टिकल, कंटिन्यूअस अरेंजमेंट में होंगे, समझा। और इसमें पार्टिकल कौन सा होता है, जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है, कॉन्स्टिट्यूएंट जो पार्टिकल है वो कौन सा होगा इसके अंदर, तो इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स एटम्स होते हैं, एटम्स। इस बात को ध्यान देना अच्छे से। दूसरी बात आपको बता दूं कि जो भी हमारा कोवेलेंट क्रिस्टल नेटवर्क होता है, इसके अंदर के सारे के सारे जो पार्टिकल्स होते हैं, सब्सटेंसेस होते हैं, वो हार्ड सब्सटेंस बनाता है। और जब अगर ये भी हार्ड सब्सटेंस है तो पक्की बात है कि इसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होगा। समझ में आया? तो ये सारे लाइनें इसको याद रखना, छोटी छोटी बातें हैं। अब मॉलिक्यूलर सॉलिड की बात करेंगे, खत्म होने आ गया ये फटाक से, यही सबसे बड़ा लेंदी चीज है, इसी को देख के आधे बच्चे डर जाते हैं। भाई मॉलिक्यूलर सॉलिड की अगर बात करोगे तो इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कौन सा रहेगा, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कैसा रहेगा, मॉलिक्यूल रहेगा। और मॉलिक्यूल क्या होता है, चलो बताओ, व्हाट इज मॉलिक्यूल? यही नहीं मालूम तो तुम सीटी क्या खा क्लियर करोगे। बोलो, हेलो एवरीवन, जल्दी बताओ फटाक से, व्हाट इज मॉलिक्यूल?
Vaishnavi, Sharmin, Leena, Anirudh, Saksham, Pranay, Vaibhav, Durgesh, Samiya, Gayatri, what is molecule? यही नहीं मालूम है तुम लोग को। रे भगवान, इज्जत बेइज्जत कर दिया तुम लोग ने। <laughs> मतलब तुम सीईटी क्रैक करोगे, मतलब कौन सा टीचर तुम्हें पढ़ाएगा जिंदगी में। चलो ठीक है यार। <laughs> Group of atom, group of atom, group of atom, group of atom, बहुत सुंदर। चलो ठीक है, तो मॉलिक्यूल एक अनबॉन्डेड, अनबॉन्डेड, ध्यान देना अच्छे से, अनबॉन्डेड पार्टिकल कहलाता है। मैंने इस वर्ड का इस्तेमाल क्यों किया? मैं ग्रुप ऑफ एटम बता सकता था, कोई इशू की बात नहीं है, बट अपने को फिलहाल बॉन्डिंग विंडिंग से ट्रीट करने का ना, तो अपन वही वाला तरीका सीखेंगे। तो अनबॉन्डेड पार्टिकल मतलब एक ऐसा पार्टिकल जो किसी से बॉन्डेड नहीं है, समझा? जैसे कि O2 एक पार्टिकल है, समझ रहे मैं क्या कह रहा हूं? जैसे कि एक CO2 एक खुद, मतलब मॉलिक्यूल बोल रहा हूं, मॉलिक्यूल है, एक खुद CO2 भी एक मॉलिक्यूल है, हालांकि कंपाउंड फॉर्म में भी है carbon and oxygen, but yes single CO2 की बात करो मॉलिक्यूल फॉर्म में है, एक सिंगल सोडियम मॉलिक्यूल फॉर्म में है, तो ये अनबॉन्डेड है, जो किसी से बॉन्डेड ना हो। ठीक है, चलो, तो मॉलिक्यूलर सॉलिड के अंदर क्या होता है? इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होते हैं। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन, ग्यारहवीं में पढ़ा था कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन के कितने टाइप होते हैं, बताओ फटाक से। तो कितने पढ़े थे? तीन टाइप तुम्हारे ट्वेल्थ में दिया हुआ है, बाकी के तुमने इलेवेंथ में पढ़े होंगे। तो तुमने पढ़ा है डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन। क्या पढ़ा है तुमने? डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन के बारे में तुमने पढ़ा है। तो यह पहली बॉन्डिंग का टाइप है जिसके थ्रू हमारे मॉलिक्यूलर सॉलिड एक दूसरे से खुची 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 करके रखते हैं, मतलब बॉन्डेड रहते हैं। दूसरा तरीका क्या है इसका सबसे इंपॉर्टेंट, जो कि सबसे वीक, मतलब सबसे वीक फोर्स नहीं है बट वीक फोर्स है, जैसे कि लंदन फोर्स। जब मैंने इसको पहली बार पढ़ा तो मैं बोला ये कौन सा फोर्स है, लंदन से फोर्स लगाया जाता है क्या? ठीक है, चलो दूसरी बात हाइड्रोजन बॉन्डिंग, तो ये ध्यान देना। अच्छा चलो बताओ हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होती है? क्लास इलेवेंथ का सिलेबस भी है तुम्हारे सीटी में, ये भूलना मत। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बेसिकली ऐसी बॉन्डिंग है कि जब हमारा हाइड्रोजन प्लस आयन, थोड़ा ध्यान देना, hydrogen plus ion highly electronegative element के साथ, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव कोई भी मॉलिक्यूल के साथ बॉन्डिंग करता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं वाटर की बात करूं, वाटर की बात करता हूं, तो वाटर में किस तरीके से बॉन्डिंग होती है? कुछ इस तरीके से होती है। अब ये जो यहां पे हमारा ऑक्सीजन है, इसके पास पार्शियल चार्ज होता है, जिसे हम डेल से दिखाते हैं, डेल, डेल्टा भी तुम इसे कह सकते हो। तो इसके बीच में क्या होगी, एक छोटी सी पार्शियल बॉन्डिंग होगी। This partial bonding is nothing but the hydrogen bond.
Are you getting my point और नॉट? मैंने तुम्हें यहां पे क्या समझाया, यानी कि the bond between the hydrogen and highly electronegative element. तो oxygen is highly electronegative element here and hydrogen एक पॉजिटिव हाइड्रोजन ही है, अभी एलिमेंट ही है। तो हाइड्रोजन और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के बीच में जो भी बॉन्डिंग है उसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहते हैं। तो आई होप इतना ध्यान रखना। बाकी लंदन फोर्स वीक फोर्स होता है, डाइपोल डाइपोल दो डाइपोल्स के बीच में अट्रैक्शन। तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ के टाइप्स है ये, तीन टाइप के इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होते हैं, ध्यान रखना, एमसीक्यू में आएगा बता देना। नेक्स्ट, नेक्स्ट कौन सा बचा, लास्ट है मेटालिक सॉलिड। देखो ये बताने का फायदा ये है, अभी तुम्हें आगे पूरा बताऊंगा। अभी इसके बाद सिर्फ तीन टॉपिक बचेगा, चार टॉपिक। पहला कौन सा, क्रिस्टल लैटिस, फिर पैकेजिंग एफिशिएंसी, फिर पॉइंट डिफेक्ट, तीन टॉपिक खत्म चैप्टर, इतना चिंदी है। और इसको हवा बना के लोग रखते हैं कि solid state, solid state, solid state. अभी जब मैं तुम लोगों को क्रिस्टल लैटिस सिखाऊंगा ना, यूं मक्खन जैसा समझेगा, मक्खन जैसा, टक से मौत के मुंह से बाहर आ गया। तो मेटालिक सॉलिड की बात करते हैं, थोड़ा ध्यान देना। मेटालिक सॉलिड, तो मेटालिक सॉलिड में कोई पार्टिकल्स, जस्ट छोटे छोटे पार्टिकल्स ही होते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर अब जरा ध्यान देना। अच्छा हाँ, मैंने ये बात नहीं बताई कि मॉलिक्यूलर सॉलिड में भी poor conductor of electricity, electricity इनसे पास नहीं होती, ठीक है। फिर जो कोवेलेंट सॉलिड है इसमें से भी इलेक्ट्रिसिटी ज्यादा पास नहीं होती, पुअर कंडक्टर होते हैं। लेकिन हम मेटल की बात करेंगे भाई, और मेटल तो सब जानते हैं ना कि इलेक्ट्रिसिटी के लिए पुअर कंडक्टर नहीं होते हैं, इनसे बहुत ज्यादा मेटल से ही तो इलेक्ट्रिसिटी पास होती है, ये सब जानते हैं। तो मेटालिक सॉलिड में आखिर क्या होता है, तो मेटालिक सॉलिड क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं कौन सा बॉन्ड, मेटालिक बॉन्ड बनाते हैं। और मेटालिक बॉन्ड क्या होता है यार, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है हमेशा एग्जाम में, मेटालिक बॉन्ड क्या होता है, चलो देखते हैं फटाक से, जरा यहां पे ध्यान देना। तो जो मेटालिक बॉन्ड है एग्जैक्टली इसके अंदर जो, जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, कभी भी बॉन्ड हमेशा वैलेंस इलेक्ट्रॉन से ही बनता है या आउटर मोस्ट ऑर्बिट में प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन से बनता है। कभी बचपन में ये तो सीखा ही रहेगा ना, आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है वही किसी दूसरे एटम के इलेक्ट्रॉन से शेयरिंग करके या फिर डोनेट करके बॉन्डिंग बनाता है, बचपन में सीखा था हमने। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो यहां पे होता है ये डीलोकलाइज्ड होता है। डीलोकलाइज्ड का मतलब है कि इसका फिक्स्ड लोकेशन नहीं है, लोकेशन इसका फिक्स्ड नहीं है, समझा अच्छे से। डीलोकलाइज्ड वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब जब कोई आवारा हूं, टा ना ना ना, इलेक्ट्रॉन आवारा है यहां पे, तो जब ये आवारा इलेक्ट्रॉन भागता है जब ये आवारा इलेक्ट्रॉन कहीं भी भागता है किसी भी पूरे उस सब्सटेंस में सॉलिड के, तो ये ऐसे ऐसे किधर भी भागेगा ना ये इलेक्ट्रॉन, जब ये इलेक्ट्रॉन भागेगा तो कोई भी पॉजिटिव चार्ज इसको मिलेगा ना उसके साथ ये बॉन्डिंग कर लेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन निगेटिव होता है और निगेटिव और पॉजिटिव चार्ज के बीच में अट्रैक्शन होता है। कौन सा attraction? Electrostatic force of attraction. तो ये मेटालिक सॉलिड की बातें अच्छे से आपको ध्यान में रखनी है। हाँ, अब जब इतना बड़ा force of electrostatic force of attraction जिधर पे आ जाए तो उधर पे तो पक्का वो सब्सटेंस हार्ड होगा, उसका मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होगा, लेकिन ये गुड कंडक्टर होंगे। किसके? गुड कंडक्टर होंगे इलेक्ट्रिसिटी के और हीट के। इतना आपको ध्यान रखना है। तो this is the completion of types of crystalline solid. ठीक है, तो यहां तक की सारी बातें आपको याद हैं। हाँ, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत ज्यादा रहेगा। ओके, तो यहां तक सबको याद है क्या? हाँ, मेरे जैसा आवारा। <laughs> मैं हूं गर्दिश में भी चांद आसपास के चांद का तारा हूं, मैं आवारा हूं, ला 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 ला। <laughs> चलो ठीक है, तो अब ना इसका क्या दिखा देता हूं, इसकी जन्म कुंडली यहां पे है, वही चीज को थोड़ा सा यहां पे समझा देता हूं, इसको पढ़ लो। इसके ऊपर तीन क्वेश्चंस आते हैं, मतलब टोटल सॉलिड स्टेट से तो तीन चार क्वेश्चन ही बनेंगे, बट एक क्वेश्चन टाइप्स ऑफ सॉलिड से आता है, एक क्वेश्चन पैकेजिंग एफिशिएंसी से आता है, और एक क्वेश्चन तुम्हारा आएगा आ, ये पॉइंट डिफेक्ट में से। ठीक है, तो ध्यान रखना अच्छे से, इसीलिए इसको करा रहा हूं। बाकी वो लैटिस बेटिस में से तो नहीं आएगा, पैकेजिंग एफिशिएंसी से क्वेश्चन आएगा। एजेस इतने हैं तो फिर रेडियस कितना होगा, उसको उस टॉपिक पे भी कूदूंगा, रुक जाओ, ऐसे जंप करेंगे, वी विल डाइव। तो देखो, तो आयोनिक सॉलिड के अंदर cation anion particles, electrostatic force of attraction, इसमें बॉन्डिंग होती है, सब पढ़ लोगे ना तुम लोग, ये तुम्हारे लिए मस्त, देखो ना वही सब दिया हुआ है। कोवेलेंट के अंदर कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, एटम्स होते हैं as a particle, molecular solid होते हैं सारे के सारे, मेटालिक के अंदर सब देख लो अच्छे, सब मस्त देख लो, मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होती है। फिर थर्मल और इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्टिविटी में ये पुअर है, ये भी पुअर है, ये भी पुअर है, लेकिन ये देखो अच्छा है। तो जो जो बताया सब मस्त लिखा है ना। एग्जाम्पल चाहिए, एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एग्जाम्पल ही बोर्ड एग्जाम में आता है। तो NaCl, diamond, ice, benzoic acid, sodium, magnesium, अदरम बदरम स्वाहा, तो सब याद रखो। चलिए अब शुरू करते हैं हम लोग क्रिस्टल स्ट्रक्चर के बारे में। हम सबसे पहले जानेंगे क्रिस्टल क्या होता है। हाँ चला गया, इधर ही रह रे भाई, परेशान मत किया कर मेरे को। चलो ओके, तो अब कुछ एमसीक्यू कर लिया जाए, क्या बोलती पब्लिक? एमसीक्यू कर लिया जाए, कुछ एमसीक्यू सॉल्व कर लें, कुछ एमसीक्यू सॉल्व कर लें। हेलो, एमसीक्यू सॉल्व कर लें कुछ, या फिर सीधा क्रिस्टल लेक्चर में कूदूं?
अब कुछ एमसीक्यू कर लेते हैं, नहीं तो फिर पक जाओगे, बोलोगे भैया <laughs> ऐसे कैसे चलेगा, एमसीक्यू लाया हूं बढ़िया धमाकेदार तरीके से। चलो पहले शुरुआत से basic question, basic question, two और more substance having the same dash are said to be isomorphous. चलो बताओ <clears throat> जल्दी बोलो आंसर इसका, कितने लोग आंसर दे रहे हो? देख रहा हूं मैं किसमें कितना है दम, ये पता चलेगा। बोलो जल्दी फटाक से। ए, कोई बी बोल रहा है, कोई सी बोल रहा है, कोई डी बोल रहा है, कोई यहीं पे चल दिया। <laughs> चिंदी क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन यार इंट्रोडक्शन के ऊपर बेस्ड है। अब इसका आंसर तो एटलीस्ट दे दो, मतलब ऐसे मत किया करो यार, ये तो चीटिंग है। मेरे को चैट नहीं दिखती, मैं कहाँ से देखूं यार, इधर से भी फोन भी मेरा इंटरनेट नहीं चल रहा है, मैं चैट ही नहीं देख पाता हूँ, मतलब इतनी बड़ी समस्या आ गई मेरे जिंदगी में, तो ऐसे तो नहीं होना चाहिए। बताओ, चैटिंग दिख रही है, किसने क्या रिप्लाई दिया, ए बी सी डी क्या बोल रहे हो? हाँ अभी दिखा, हाँ अरे वाह भाई क्या बात है, विपासना, राज, सना, बहुत बढ़िया, कॉन्ग्रेचुलेशन मानसी, सांची, बहुत बढ़िया। चलो ठीक है, चिंदी क्वेश्चन था, कोई भी इसका आंसर देगा, ठीक है। तो कभी भी दो या दो से ज्यादा अगर सब्सटेंसेस हैं तो वो तो पक्की बात है कि अगर सेम सब्सटेंसेस है तो आइसोमॉर्फस है, लेकिन क्रिस्टल स्ट्रक्चर को हम ऐसा बोलेंगे कि वो आइसोमॉर्फस है, उसके क्रिस्टल स्ट्रक्चर को बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो नेक्स्ट आइसोमॉर्फिज्म और पॉलीमॉर्फिज्म के ऊपर क्वेश्चन है। तो the existence of a substance in more than one solid modification is known as what? More than one, more than one, chat में जल्दी आंसर बताओ। मोर देन वन बोला, अरे भाई अभी पढ़ाया ना मैंने तुमको। हाँ मॉक टेस्ट के लिए मैंने बोला था ना कि मैं बात कर रहा हूं, तो मॉक टेस्ट का प्लानिंग हो रहा है। मोर देन वन, जल्दी, चिंदी क्वेश्चन यार, मोर देन वन। अरे आइसोमेरिज्म Chemistry का ऑर्गेनिक किधर से ला दिया तुम लोग ने? <laughs> Same molecular formula but different structural formula होता है ये ऑर्गेनिक Chemistry. आइसोमॉर्फिज्म एक सिंगल स्ट्रक्चर हैविंग सेम चीजें। एनिसोट्रॉपी क्या होता है? हाँ यार ये बताओ कि what is the difference between, किसी टीचर ने तुम्हें बताया क्या कभी what is the meaning of isotropy and anisotropy? चलो इसका मतलब पता है कितने लोग को पता है, थोड़ा बताओ ना यार। देखो एमसीक्यू तो हम लोग करेंगे बट हम थोड़ा कॉन्सेप्ट भी देखेंगे ना, रॉन्ग क्वेश्चन है तो उसका मीनिंग क्या है, क्योंकि Chemistry फिजिक्स पढ़ रहे हो, BIOLOGY थोड़ी है कि निकल जाओगे क्वेश्चन का आंसर देके। बताओ बताओ, चैट स्टॉप करो, बोलो। हाँ हाँ बोला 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 बोला, राइजिंग स्टार बोला, बोलो, देख रहा हूं मैं। आइसोट्रॉपी और एनआइसोट्रॉपी में क्या डिफरेंस है, इसका मीनिंग क्या है, मतलब एग्जैक्टली, मतलब इसका एग्जैक्ट मतलब क्या है? <clears throat> क्या बोल रहे हो? Isotropy same, anisotropy different, properties by change in direction. Neha Vishwakarma, क्या बात है। तो नेहा विश्वकर्मा ने करेक्ट आंसर दिया है। देखो बताता हूं तुम लोग को, कभी भी क्या होता है कि, कभी भी क्या होता है कि फिजिकल प्रॉपर्टीज का मेजरमेंट अपन करते हैं। तो फॉर एग्जांपल के लिए जैसे कि किसी भी सब्सटेंस की फिजिकल प्रॉपर्टीज हो सकती हैं, मतलब किसी भी सब्सटेंस की फिजिकल मेजरमेंट हो सकता है, फिजिकल मेजरमेंट। फॉर एग्जांपल जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मेजरमेंट हो गया, किसी की डेंसिटी का मेजरमेंट हो गया, समझ रहे हैं ना। तो एग्जांपल के लिए तुम्हें बताता हूं कि आइसोट्रॉपी में जो मेजरमेंट होता है ना, जिस सब्सटेंस जिसे हम कहेंगे आइसोट्रॉपी, तो उसके अंदर मेजरमेंट सेम रहेगा। आपको अभी नहीं समझेगा, रुको समझाता हूं मैं। और अनाइसोट्रॉपी में क्या होता है, जो मेजरमेंट होता है वो सेम नहीं होता, वो डिफरेंट रहता है। तो चलो आ जाओ, अब ये सेम डिफरेंट ये क्या बोल दिया भैया आपने, फिजिकल प्रॉपर्टी मेजरमेंट। तो किसी के थोड़ा शब्द पे ध्यान दो, फिजिकल प्रॉपर्टी जो होती है, फिजिकल मेजरमेंट, उसका बताता हूं। मतलब देखो यहां पे फॉर एग्जांपल के लिए, जैसे कि मान लो कोई सब्सटेंसेस का अरेंजमेंट कुछ इस तरीके से है, मान लो ऐसी सब्सटेंसेस का अरेंजमेंट कुछ इस तरीके से, एक और ले लेता हूं, थोड़ा समझेगा तुम्हें अच्छे से। ऐसे पार्टिकल्स हैं और सब्सटेंसेस का अरेंजमेंट कुछ इस तरीके से है। अब तुमने बोला तो समझा देता हूं, वरना ये कोई टॉपिक ये नहीं है। तो अगर मान लो, अगर मान लो, देखो अच्छे से, मैं एक एक्सिस लेता हूं और इस एक्सिस के थ्रू मैं मेजरमेंट करता हूं। ये किसी कोई पार्टिकल है, कोई सब्सटेंस है, अब मान लो क्रिस्टलाइन सॉलिड है या फिर अमॉर्फस सॉलिड है, कोई भी सॉलिड रहने दो, मैं देखने थोड़ी गया हूं। तो मान लो ये एक्सिस है, तो इस एक्सिस के अरेंजमेंट में देखो कितने पार्टिकल्स आ रहे हैं, पांच पार्टिकल्स आ रहे हैं। लेकिन अगर मैं इसी चीज को ऐसा कुछ अरेंजमेंट करूं, ऐसा कुछ अरेंजमेंट करूं, तो फिलहाल अभी के लिए पांच ही आ रहा है, बट मैं चलो ऐसा नहीं करता हूं, मैं ऐसा कर देता हूं, ऐसा अरेंजमेंट करूं, तो ऐसे अरेंजमेंट में कितने आ रहे हैं, चार ही आ रहे हैं। तो मतलब कि जो डायमेंशंस है, जो फिजिकल मेजरमेंट है वो सेम है क्या, डिफरेंट है ना। मतलब अलग-अलग डायमेंशन में जो तुम मेजरमेंट कर रहे हो वो डिफरेंट आ रहा है। इस, इस डायमेंशन में चार ही पार्टिकल फंस रहे हैं, इस, इस डायमेंशन में चार ही काउंटिंग हो रही है, इसमें पांच हो रही है। तो ये जो भी सब्सटेंस होगा, चाहे वो एमॉर्फस सॉलिड होगा या क्रिस्टलाइन सॉलिड का ये स्ट्रक्चर होगा, जो भी होगा वो अनआइसोट्रॉपी है। समझ में आ गई बातें? और अगर मैं, अगर मान लो यही चीज मैं चाहे इस डायमेंशन में मेजर करूं, चाहे मैं इस डायमेंशन में मेजर करूं, चाहे मैं इस डायमेंशन में मेजर करूं, मैं किसी भी डायमेंशन में मेजर करूं, अगर सेम होता तो वो आइसोट्रॉपी कहलाता। समझा अच्छे से मैं क्या बोल रहा हूं? गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? पक्का? चलो बहुत बढ़िया, यह ऐसी फोकट का कॉन्सेप्ट था। आ जाओ यहां पे आ जाओ, इसका आंसर बताओ।
Find the odd one out. Alpha quartz, beta quartz, cristobalite, calcite. Odd one out बताओ। आवारा हूं टिंग नैंग नैंग आ। सोच समझ के आंसर दो यार, अभी तो समझाया तुमको, पूरी चीजें बताने के बाद भी अगर ऐसा रॉन्ग रॉन्ग आंसर दोगे फिर मतलब ही क्या है जिंदगी का। जिंदगी की न टूटे लड़ी, प्यार कर लो घड़ी दो घड़ी। <laughs> ला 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 ला। बताओ। अरे भाई अल्फा क्वार्ट्ज, बीटा क्वार्ट्ज और क्रिस्टोबोलाइट, बहुत से लोग ने सही करें, सही आंसर दिया। ये सब के सब सिलिका के पार्ट हैं। चलो ठीक है, अभी तो बताया था ना तुम लोग को, तुम लोग क्या ध्यान नहीं देते हो। Graphite, diamond and fullerene are the polymorphic forms of dash. किसका? अरे भाई चीज बच्चे लोग को पागल समझे हो क्या? <laughs> क्लासिफिकेशन ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड की बात करते हैं, तो इसमें से आंसर तो चलो फटाक से। तो पहला आएगा which of the following is not correct for the ionic crystal. इसमें से आयोनिक क्रिस्टल के लिए कौन सा करेक्ट नहीं है? क्लियर दिख रहा है ना? मैं कहां से दिखूं, मैं अब कल ना पूरा सिस्टम बनाऊंगा। अरे अरे लॉल <laughs> हंसे मत रे यार तुम लोग, आंसर बताओ, बोलो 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 जल्दी से बताओ कौन सा। Which of the following not correct बोला है, मतलब फॉल्स कौन सा है? तो दे पास हाई मेल्टिंग पॉइंट, बहुत बढ़िया, सही बात है भाई, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स चार्ज आयन, बहुत बढ़िया। They are hard and brittle, correct है। They are conductors of electricity in solid state, ए देखो बोला था ना इसके ऊपर टॉपिक पे क्वेश्चन आएगा, this is not correct. Next, in which of the following solid the constituent particles are held together by electrostatic force. अब बताओ इसमें तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हिंट देता हूं, जो बोला ये आयोनिक कंपाउंड है। अब इसमें से आयोनिक कौन सा है ढूंढो, फटाक से ढूंढो, जल्दी ढूंढो, हिंट भी दे दिया हूं, अब तो आंसर बता दो मेरी जान। हाँ मेरी जान सही कहा, जल्दी बताओ। अरे भाई कैल्शियम में कहीं पे दो सब्सटेंस है क्या? भैया बोलेंगे हाँ ना भैया है ना, एक सी है एक ए है। अरे भाई कैल्शियम सी ए ही होता है, ठीक है। C A F two, calcium and fluorine, ionic compound, electrostatic force of attraction between them. Next question, diamond is an example of what? Solid with hydrogen bonding. Hydrogen bonding किसमें होती है, कौन से सॉलिड में? अरे मॉलिक्यूलर सॉलिड में। यही क्वेश्चन है, ऐसे ही आ जाएगा ना फिर मुंह बना के बैठ जाओगे। Ionic solid, electrostatic force of attraction, तो इसमें सिर्फ आयंस आते हैं, डायमंड आयंस से नहीं बनता, कार्बन का बनता है ये, और कार्बन कोवेलेंट बनाता है, तो कोवेलेंट वाला आएगा, को, कोवेलेंट क्रिस्टल नेटवर्क आएगा, नेटवर्क सॉलिड है ये, मॉलिक्यूलर भी नहीं है, मॉलिक्यूलर में सिर्फ मॉलिक्यूल्स होते हैं, डाइपोल डाइपोल हाइड्रोजन बॉन्डिंग ये सब डायमंड में होती है क्या? नहीं। चलो next question, अब बताओ, हाँ, KCl is an example of dash crystal. फटाक से बोलो KCl किसका क्रिस्टल है, समझाते चल रहा हूं फटाफट, जल्दी बताओ। मॉलिक्यूलर का नहीं, क्योंकि इसमें तो मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, और KCl क्या है? KCl, Cl is the non metal. बोलोगे भैया आप कैसे पता कर ले हो, तो बता देता हूं। और ये मेटल है, और जब कभी भी मेटल और नॉन मेटल के बीच में बॉन्डिंग होती है वो आयोनिक बॉन्डिंग ही रहती है। ये बचपन में पढ़ा था 10वीं क्लास में, तो ये KCl है, आयोनिक बॉन्डिंग ही रहेगी इसमें, ionic. Next, SC of mobile electrons is present in dash. Mobile मत बोल देना भैया, इलेक्ट्रॉन कब से मोबाइल खरीदने लग गया, आईफोन लिया है कि एंड्रॉइड? अरे भाई इलेक्ट्रॉन मोबाइल मतलब कि मोटाइल, जिसके अंदर मूवमेंट कर सकता हो जो इलेक्ट्रॉन, मोबाइल मतलब मूवमेंट। तो सी मतलब वही समुद्र, सही सुना तुमने, तो मैंने समझाया था ना कि जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स ऐसे भागते हैं एकदम ओशन की तरह, सी के जैसे समुद्र के अंदर मछलियां भागती हैं वैसे समुद्र, वैसे पूरे सॉलिड के सब्सटेंस के अंदर इलेक्ट्रॉन भागते हैं, इलेक्ट्रॉन भागते हैं। तो ये चीज पे ध्यान दो। अब बताओ कौन सा है, तो इसमें आयोनिक में ऐसा भागते हैं क्या? नहीं, इसमें तो चार्ज्ड आयन होते हैं। मॉलिक्यूलर में भागते हैं? नहीं। कोवेलेंट में नहीं, मेटालिक में, क्योंकि इसमें मेटालिक बॉन्ड बनता है, मेटालिक बॉन्ड वाले में ही डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन भागते हैं। सब समझाया फिर भी आंसर नहीं देते हो। चलो, which of the following is an hydrogen bonded molecular solid, इनमें से कौन सा हाइड्रोजन बॉन्डेड है? अब बताओ हाइड्रोजन बॉन्डेड, हिंट देता हूं जो सबसे डिफरेंट ऑप्शन है। <laughs> जल्दी बोलो, कुछ क्वेश्चन ही है, फिर उसके बाद अपन बड़े में जाएंगे। हाँ, मोड़ी मोड़ा को लग गई भांग, फंस गई जल मछली। अरे यार कौन सी बोल रहा है यार, क्यों ऐसा गुस्सा दिलाते हो तुम लोग, क्या बोलेंगे। चलो ठीक है, देखो यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग में तुमको अभी मैंने, अच्छा तुमको ये समझा भी नहीं, 11वीं पढ़े ही नहीं ना तुम लोग, समझ लो फिर से। हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होती है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग में हाइड्रोजन और न-, जो इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट होता है, इलेक्ट्रोनिगेटिव जैसे कि ऑक्सीजन मान लो हो गया, क्लोरीन भी हो सकता है, ठीक है। तो जैसे कि यह, ये इलेक्ट्रोनिगेटिव है और इसकी बॉन्डिंग किससे, हाइड्रोजन से है। तो ये क्या चीज है, ये पानी है, वाटर है, ये वाटर है, ये एच टू ओ है। लेकिन अगर मान लो इसके बाजू में ये पानी का मॉलिक्यूल कहीं भी घूम रहा है और इसके बाजू में हाइड्रोजन आ गया, तो इसके बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो जाएगा ना। So this force of attraction, क्योंकि निगेटिव पॉजिटिव है, लेकिन ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है क्या? नहीं। ऐसा बॉन्ड है क्या? नहीं, वीक बॉन्ड है। तो इसी को, इसी बॉन्ड को कहेंगे हाइड्रोजन बॉन्ड, क्योंकि हाइड्रोजन ने इलेक्ट्रोनिगेटिव सब्सटेंस के साथ या एलिमेंट के साथ बॉन्डिंग कर ली। इसे ये, ये जो बॉन्डिंग है इसे कहेंगे हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और ऐसी बॉन्डिंग की जो पूरी बॉन्डिंग तुमको देखने को मिल रही है, ये ऐसी बॉन्डिंग आइस में भी होती है।
क्योंकि आइस का भी फॉर्मूला एच टू ओ ही होता है, तो आइस आएगा आंसर, समझा? तो रॉन्ग आंसर मत देना, सिर्फ ऐसे ही देख के छाप लिया रहेगा, कुछ कर लिया रहेगा, सॉल्यूशन ऐसे आता है। In which of the following solids molecules are held together by very weak dispersion force? Very weak dispersion. अच्छा हिंट देता हूं, डिस्पर्सन फोर्स को ही लंदन फोर्स बोलते हैं। क्लास इलेवेंथ केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ा था। तो चलो बताओ इसका आंसर फटाक से बताओ, ऐसे ईमानदारी से आंसर देने का यार, छाप बीप के साला क्या मिलता है, कुछ नहीं। सॉरी <laughs> मैं ना ये सब कुछ बोल देता हूँ फिर। चलो ठीक है, बताओ जल्दी से इसका आंसर। टाणा टाणा टा टाणा टाणा ना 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 टाणा ना ना। बोलो रे बेलिया अमृतवाणी, हर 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 महादेव। सो निशा बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बैनी पार्थ बहुत बढ़िया। चलो ठीक है, आई थिंक अब मुझे ऐसा लगता है कि तुम सब ना मतलब स्ट्रांग बन चुके हो। तो S O two, N H three, N H three, ammonia, sulphur dioxide, no chance. क्यों? इनके बीच में स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है। अच्छा, एन एच थ्री के बीच में sharing of electron, covalent bonding बन रही होती है। एस आई ओ टू के बीच में सेम, क्योंकि ऑक्सीजन के साथ यहाँ पे बॉन्डिंग हो रही होती है। एच एफ जो है आयोनिक बॉन्ड है, हाइड्रोजन प्लस और फ्लोरीन माइनस, पता ही होगा तुम्हें इतना तो, तो दोनों के बीच में क्यों मुझे ये सब कैसे पता चल रहा है? तुम बोलोगे भैया आपको कैसे पता चला? अब यही क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाएगा तो हम आंसर नहीं दे पाएंगे, सिर्फ टॉपर आंसर दे पाएगा, तो हमें कैसे पता चलेगा? देखो कभी भी ना एलिमेंट को देखने का, अब इसके लिए ना जैसे कि मैं जैसे क्वेश्चन देखता हूं ना तो मुझे क्या समझता है पता है क्या? मुझे तुरंत सारे के सारे एक सौ अठारह एलिमेंट याद आते हैं। हालांकि मैं झूठ बोल रहा हूं, मुझे एक सौ अठारह एलिमेंट याद नहीं है, मुझे सिर्फ तीस ही याद है, लेकिन उन तीस में ये सब आते हैं जितना यहाँ पे लिखा हुआ है। स्टार्टिंग के तीस धमाका मचाते हैं, बाद वाले कुछ नहीं करते, ऐसे आलसी बन के बैठे हैं सारे एलिमेंट, ठीक है। तो तीस एलिमेंट जितने भी है ना, तो जैसे कि अगर मान लो सल्फर बोल दिया या मान लो ऑक्सीजन बोल दिया, तो इनका एटॉमिक नंबर याद होना चाहिए। तो ये सब मेरे दिमाग में फटाफट चलता है ये सब कुछ। तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर आठ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा सिक्स, कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए? दो। दो इलेक्ट्रॉन इसको कौन देगा? सल्फर। सल्फर के आउटर मोस्ट में उतने ही बचे। उसी तरीके से एचएफ की बात करते हैं, तो एचएफ में क्या होता है? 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 Hydrogen atomic number one, fluorine nine, तो क्या बनेगा इसका? Two comma seven. Octet complete करने के लिए कितना चाहिए? वन, या हाइड्रोजन के पास वन है, दे देगा, क्या बन जाएगा? टू कॉमा एट, एचएफ साथ में आ गए, loss and gain of electron हो गया, तो हाइड्रोजन ने इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया तो एच प्लस क्या बन जाएगा? कटायन। फटाफट नहीं ले रहा हूं, आसान है। फ्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, माइनस बन गया, क्या बन गया? अनायन। कटायन अनायन के बीच में बॉन्डिंग होती है, कौन सा bond? Ionic bond. Ionic bond किसमें रहेगा? आयोनिक सॉलिड में।
ऐसे पता करते हैं, ऐसे पता चलता है। तो इस तरह बताओ सी एच फोर में क्या होएगा, सी एच फोर में क्या होएगा? Covalent bonding, breaking down, simple. चलो ध्यान रखना। ओके फाइनली, चलो ठीक है, चलो ठीक है, <clears throat> चलो तो यहां तक हमने अभी पढ़ा। अब क्रिस्टल स्ट्रक्चर के ऊपर लेंगे, लेकिन उससे पहले सीख के आएंगे क्रिस्टल स्ट्रक्चर। तो देखो क्रिस्टल स्ट्रक्चर का टॉपिक यहां पे है। अब ये जो तुम्हें दिख रहा है ना, ये तुम्हें नहीं समझेगा, कसम से कहता हूं कि जितने भी स्टूडेंट यहां पे बैठे हो, अभी मैं क्रिस्टल स्ट्रक्चर सिखा के जाऊंगा। अब मेन सॉलिड स्टेट शुरू हो रहा है। अभी तक तो टाइप्स ऑफ सॉलिड चिंदी क्वेश्चन, जिसमें से सिर्फ एमसीक्यू एक ही आने वाला है अपने सीटी के पेपर में, एक ही एमसीक्यू आएगा यहां से, इन्हीं में से कोई एक हो सकता है, एक ही एमसीक्यू आएगा सिर्फ यहां से, लेकिन आएगा पक्का, ऐसा नहीं है आएगा भाई, चार एमसीक्यू आते हैं तो एक एमसीक्यू जरूर आएगा, एक एमसीक्यू सॉलिड स्टेट के टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड से मिलेगा तुम्हें, मेरी बात याद कर लो इतना। बट कौन सा मिलेगा ये नहीं पता था। मैंने हर टाइप के क्वेश्चन करवा दिए, और क्वेश्चन तो कहीं से भी तुम भी कर लोगे, ऐसी कोई बात नहीं, बड़ी बात नहीं है, क्वेश्चन को समझा के दिया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत से बच्चों को बहुत फायदा हुआ है इससे। बट अब जो शुरू हो रहा है वो मेन सॉलिड स्टेट शुरू होने जा रहा है, और इसलिए मैं तुम्हें अब कहता हूं कि अब अपना फोकस प्लीज ध्यान देना, क्योंकि तुमने अब तक, तुम्हें कसम से कहता हूं, तुम्हें यह नहीं पता कि व्हाट इज लैटिस, कोई नहीं जानता कि लैटिस क्या है। तुम चले हो बड़ा क्वेश्चन सॉल्व करने, अब डेंसिटी का फॉर्मूला लगा के मैं भी सॉल्व कर दूंगा, हर एक क्वेश्चन को मास लगाओ, नंबर ऑफ पार्टिकल दे दो, फिर एवोगैड्रो नंबर दे दो, वो मैं भी निकाल लेगा। क्वेश्चन कैलकुलेशन तो कोई भी करता है, कैलकुलेशन भी तुम्हें आसान बना के दूंगा, क्योंकि सीटी में बहुत फास्ट कैलकुलेशन करना होता है। तो सब्र करो मेरी जान, कल का लेक्चर और धमाकेदार होगा, उसके पहले क्रिस्टल स्ट्रक्चर सीख के जाएंगे, शुरू को थोड़ा सा सब्र करो। तो चलो अब देखते हैं कि लैटिस क्या होता है, बेस क्या होता है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर क्या होता है, यूनिट सेल क्या होता है, यूनिट सेल के बिहेवियर क्या होते हैं, टाइप्स ऑफ यूनिट सेल क्या होता है। Are you ready? How is the जोश? अरे भाई इतने में लटक गए। <laughs> चलो तुम्हें थोड़ा सा मोटिवेटेड एक गाना सुनाता हूं जो तुम्हें याद होगा शायद, मैं, मेरा एक ही फेवरेट गाना है, बाकी तो नहीं। दीप हूं आंधियों में जलूंगा सदा, प्राण जाएं मगर सच कहूंगा सदा, जुल्म से ना डराना डरूंगा कभी, आईना हूं हकीकत कहूंगा सदा, साख से एक टूटा हुआ पुष्प हूं, मैं शहीदों के चरणों सजूंगा सदा, दीप हूं आंधियों में जलूंगा सदा, प्राण जाएं मगर सच कहूंगा सदा।
तो थोड़ा सा मोटिवेशन आया होगा। जानता हूँ फिफ्टी परसेंट लोग को गाने का मतलब ही नहीं समझा है, तो मोटिवेशन कहाँ से आएगा। तुमको तो शायरी पसंद है, मेरे को शायरी नहीं आती, आती है तुरंत बना सकता हूँ, लेकिन फिर भूल जाऊंगा, दोबारा कब बोला मेरे को भी याद नहीं रहेगा। <laughs> मोबाइल में लिख के नहीं आता ना। ठीक है, चलो ठीक है। सो अब आगे बढ़ते हैं, फिर से क्रिस्टल स्ट्रक्चर की चीजों को सीखेंगे आज हम लोग मजेदार तरीके से। कहाँ गया यार, मिल जा, इधर ही कहीं बैठा है, अरे गायब हो जा रहा है बीच बीच में। क्रिस्टल स्ट्रक्चर को समझेंगे, हाँ अब समझेंगे, चलो आ जाओ। तो आज हम सीखने वाले क्रिस्टल कितने टॉपिक सीखेंगे पहले वो समझते हैं। तो क्रिस्टल स्ट्रक्चर जानेंगे, क्रिस्टल, उसके बाद सिस्टम के बारे में समझेंगे कितने क्रिस्टल सिस्टम होते हैं। फिर हम जानेंगे यूनिट सेल के बारे में। यूनिट सेल से पहले, यूनिट सेल से पहले क्या जानेंगे, यूनिट सेल से पहले क्या जानेंगे, उसके पहले जानेंगे ब्रेवाइस लैटिस के बारे में कि ये क्या होता है। अभी पूरा कॉन्सेप्ट समझा के दूंगा, फिर तुम धमाकेदार मचाओगे एग्जाम में, ठीक है। ब्रेवाइस लैटिस क्या होती चीजें, उसके बाद, उसके बाद एग्जैक्टली बेसिस क्या होता है और यूनिट सेल की औकात कैसे पता चलती है, यानी कि बिहेवियर ऑफ यूनिट सेल कैसे पहचानोगे कि यूनिट सेल क्या होता है। और दूसरी बात, इसके टाइप्स क्या चीज होती हैं। इतना समझ गया ना तो फिर पूरा Chemistry तुम्हारे लिए सॉलिड स्टेट आसान हो जाएगा। इतना ही समझना है, कसम से कहता हूं, सिर्फ इतना समझ लिया ना तुमने, तुम्हारे लिए सॉलिड स्टेट इतना चिंदी हो जाएगा ना, सच कह रहा हूं। तुमने बारहवीं क्लास का लेक्चर देखा होगा, कहीं भी देखा रहेगा, या तुमने सीटी के इसके पहले देखे होंगे, मैराथन देखा होगा, कहीं भी देखा होगा। जब तुम इस चीज को नहीं समझा होगा ना, आधे लोग को नहीं पता क्रिस्टल स्ट्रक्चर क्या होता है, आधे लोग को नहीं पता क्रिस्टल सिस्टम कितने होते हैं, फिर यूनिट सेल का बिहेवियर क्या है, टाइप्स क्या है, और ब्रेवाइस लैटिस और बेसिस क्या होता है, तुम्हें ये नहीं पता है। कसम से बता दो, पता है? अगर तुम्हें ये नहीं पता तो तुम कैसे बता पाओगे कि फेस सेंटर्ड यूनिट सेल में कितने पार्टिकल्स होते हैं? रट्टा मार के तो चार बता दोगे, लेकिन कैसे आया ये नहीं बता पाओगे। अगर ये कैसे बताओगे body centred cubic unit cell में कितने पार्टिकल होते हैं, रट्टा मार के दो बता दोगे, लेकिन कैसे आया ये नहीं बता पाओगे। फिर उसके बाद भी उसकी पैकेजिंग एफिशिएंसी कैसे निकाल रहे हो, कितने परसेंटेज आ रही है, कोऑर्डिनेशन नंबर उसका क्या होगा, कितने types of three D and two D उसके डायमेंशन वाला स्ट्रक्चर होता है, ये सब कैसे बताओगे? नहीं बता पाओगे, क्योंकि तुम्हें यही नहीं पता कि what is unit cell. Bravais lattice he unit cell है, तुम्हें यही नहीं मालूम है। <laughs> कसम से बोलना, झूठ झूठ नहीं चलेगा, कट्टी हो जाऊंगा चीटिंग करोगे। ब्रेवाइस लैटिस ही यूनिट सेल है, तुम लोग को नहीं पता था ना।
सही सही बताना, जो ब्रेवाइस लैटिस है वही क्रिस्टल स्ट्रक्चर भी है, ये तुम्हें नहीं पता था ना। झूठ बोलोगे तो क-, कौवा काटेगा तुम्हें, सही बता रहा हूं मैं, झूठ बोल दोगे ना कौवा काट लेगा तुम लोग को। सही सही बताना, नहीं पता था ना, नहीं पता था ना, यही होता है। और ना अपनी टेक्स्ट बुक में ना ये, ये, ये हर जगह यूज किया है और इतना कंफ्यूज कर दिया ना बच्चा एक बार पढ़ेगा क्रिस्टल स्ट्रक्चर, फिर ब्रेवाइस लैटिस, फिर यूनिट सेल, उसको खुद को टेंशन आएगा ये क्या लिखा हुआ है, अलग अलग चीज होता है। फिर नेट में सर्च करने जाएगा उसकी भी डेफिनेशन अलग तरीके से बताएंगे तीनों की। <laughs> सुनो बताता हूं, ऐसे डायरेक्टली एक, एक ही चीज नहीं है, इनडायरेक्टली एक ही चीज है। <clears throat> कैसे, अब मैं समझाऊंगा, थोड़ा ध्यान दो। यहां देखो आप <clears throat> ध्यान देना, इन सभी टॉपिक को एक एक करके कवर करूंगा। फिर जब ये कवर हो जाएगा ना, फिर तुमको सब आज तुम अपने आप पढ़ोगे, तुमको सब समझेगा, कसम से कहते हो तुमको अपने आप सब समझेगा। देखो <clears throat> तो मम्मी के किचन में जाना, हम क्रिस्टलाइन सॉलिड पढ़ रहे हैं, पूरे चैप्टर में एमॉर्फस सॉलिड की स्टडी नहीं कराई गई है, क्रिस्टलाइन सॉलिड की स्टडी कराई गई है। जो क्रिस्टल है, जिसका फिक्स्ड शेप है, फिक्स्ड मेल्टिंग पॉइंट है, परफेक्शन है, परफेक्ट ऑर्डर में सारे पार्टिकल रखे होते हैं। व्हाट इज क्रिस्टलाइन सॉलिड? जिसका फिक्स्ड शेप होता है, फिक्स्ड मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट होता है, फिक्स्ड परफेक्ट ऑर्डर में सारे पार्टिकल्स होते हैं, लॉन्ग रेंज पार्टिकल्स मतलब बहुत बड़ा इनफाइनाइट नंबर में पार्टिकल्स का अरेंजमेंट होता है, बहुत बड़े बड़े, एक पार्टिकल दूसरा पार्टिकल तीसरा पार्टिकल, ऐसे ऐसे बहुत सारे पार्टिकल्स अरेंज। ये crystalline solid, fixed shape, fixed structure, fixed melting point, fixed boiling point, उस क्रिस्टल सॉलिड की हम पढ़ाई कर रहे हैं। हमने टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड पढ़ लिया, चार थे। अब हम उसके अंदर उसके क्रिस्टलाइन सॉलिड के क्रिस्टल का स्ट्रक्चर कैसा होता है सीखने जा रहे हैं। तो पहले हम देख लेते हैं कि क्रिस्टलाइन सॉलिड का बेस्ट एग्जाम्पल क्या है। तो सबके घर में चाय तो बनती होगी, अब उसका ना पीसा हुआ शक्कर अगर तुम नहीं लाते रहोगे, दाने वाला शक्कर लेके आते रहोगे तो अच्छी बात है, तुम्हें तुम्हारे घर में मालूम रहेगा। तो किचन में जब जाओगे तो वहां से तुम ना जो शुगर होती है ना वो उसको उठाना एक बार, तो वो कैसे होता है चलो उसकी बात करते हैं। ध्यान से देखना अभी अच्छे से, बार बार बता रहा हूं। तो वो कैसे होता है, वो कैसा होता है, वो कुछ कैसे बना होता है, दाना कैसे होता है शक्कर का <laughs> तो वो कुछ इस तरीके से बना होता है, ऐसे ही कट रहता ना उसमें, ऐसे ही कट होता है ना, ध्यान देना अच्छे से, ऐसे एक दाना हो गया ये शक्कर का, ये शक्कर का एक दाना हो गया, समझ रहे ना। ऐसे एक किलो शक्कर लेके आओगे बहुत सारे दाने होते हैं उसमें। इसी से मैं आपको नंबर ऑफ मोल का कॉन्सेप्ट और मोलार मास का कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, सब्र करना मेरी जान, सब सीखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, शक्कर का एक वो दाना है। यहां तक समझा, क्रिस्टल स्ट्रक्चर एक झटके में समझेगा, ध्यान देना।
अब ये जो एक दाना है शक्कर का, इसके अंदर बहुत सारे पार्टिकल होंगे। मैंने पार्टिकल में मॉलिक्यूल वर्ड नहीं बोला है, ना ही मैं पार्टिकल में एटम वर्ड बोला है, ना ही मैंने पार्टिकल में आयन वर्ड बोला है, मैंने सिर्फ पार्टिकल बोला है। पार्टिकल कुछ भी हो सकता है। मैंने सॉलिड स्टेट की शुरुआत में बोला था कि particle can be atom, can be molecule, can be, uh, uh, anything, ions, anything. तो इसके अंदर कोई भी पार्टिकल हो सकता है, ध्यान देना अच्छे से सब कुछ, तो ठीक है। अब देखते हैं कि कितने छोटे-छोटे यहाँ पे पार्टिकल, अब वो पार्टिकल में चाहे मॉलिक्यूल हो, एटम हो, कुछ भी हो, तो कितने होंगे या क्या होंगे, कैसे अरेंज होंगे, कैसे पार्टिकल्स होंगे इसके अंदर, या ऐसे ऐसे अरेंज होंगे क्या, मैं नहीं देखने गया हूं, या फिर ऐसे ऐसे अरेंज होंगे क्या, वो भी मैं देखने नहीं गया हूं, कैसे पार्टिकल होंगे I don't know. तो चलो इसके अंदर थोड़ा इसको जूम करते हैं, और जूम करके इसके बाजू में हमने देखा कुछ। जब हमने देखा तो मान लो एक क्रिस्टल, अब इनका फिक्स्ड शेप होता है, मैंने बोला था फिक्स्ड शेप। फॉर एग्जांपल जैसे कि एक डब्बा है और उस डब्बे के अंदर तुमने ना ऐसे कुछ ब्लॉक रख रहे हो, तो एक ब्लॉक ऐसे रखोगे, ऐसे एक ब्लॉक तुमने रख दिया, ऐसे एक ब्लॉक, फिर दूसरा ब्लॉक, फिर तीसरा ब्लॉक, ऐसे ब्लॉक रखते जा रहे हो, लकड़ी का वुडन ब्लॉक है मान लो, ऐसे इस डब्बे के अंदर रख के और डब्बे को उठा लिया तुमने, चलो लेके चल दिए, समझ रहे हैं, ये ब्लॉक है। तो एक फिक्स्ड ब्लॉक रखा ना, फिक्स्ड शेप में सारे पार्टिकल्स हैं, समझ रहे हैं मैं तुम्हें क्या कर रहा हूं, फिक्स्ड शेप में सारे पार्टिकल्स हैं। उसी तरीके से ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है, तो इसके अंदर भी फिक्स्ड शेप में सारे के सारे पार्टिकल्स होंगे, चाहे वो जैसे भी रहे। तो मान लो इसमें से मैं एक पार्टिकल ऐसा है, दूसरा पार्टिकल ऐसा है, तीसरा पार्टिकल ऐसा है, चौथा पार्टिकल ऐसे ऐसे, सारे के सारे पूरे क्रिस्टल स्ट्रक्चर्स अंदर भरे हुए हैं, बहुत छोटे छोटे। तो मैं इसमें से ना एक निकालने वाला हूं अभी, और उसी को सारी बातें तुम्हें मैं समझाऊंगा। अब जरूरी नहीं कि ये जो स्क्वायर शेप में मैं बना रहा हूं ऐसा ही होगा, बट ऐसा ही ज्यादातर होता है, तभी तो फिक्स्ड शेप आएगा। अब इसमें से मैं एक निकाल लेता हूं, तो एक मैंने निकाल के साइड में रख दिया, थ्री डी में बना दिया मैंने, एक मैंने साइड में निकाल के रख दिया, समझ रहा है। चलो इसको ऐसे बनाता हूं। अब देखो जो रियल में पार्टिकल का अरेंजमेंट है वो कैसे होगा जानते हो? एक पार्टिकल यहां पे रहेगा, एक पार्टिकल यहां पे रहेगा, फिर यहां पे रहेगा, फिर एक यहां पे है, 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 फिर एक यहां पे है। मतलब थोड़ा समझ रहे हैं, ऊपर नीचे साइड में आगे पीछे। तो ये एक ब्लॉक है, ऐसा छोटा ब्लॉक इधर है, ऐसे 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 बहुत सारे हैं। अब ध्यान देना अच्छे से, तो ये खाली स्पेस था ना, ये खाली स्पेस है ना जहां पे ये छोटे छोटे पार्टिकल्स रखे हुए हैं। अब ये पार्टिकल कुछ भी हो सकता है, it can be atom, it can be ion, it can be molecule, anything. तो ये स्पेस में पार्टिकल, जिस तरीके से फिजिक्स में तुमने सीखा था कि सन के अराउंड अर्थ घूमता है ऑर्बिट में, लेकिन वो ऑर्बिट दिखाई देती है क्या? ऑर्बिट क्या उधर रोड है क्या, ट्रेन चलाओगे जाके? अर्थ हमारी रोड में चलती है, अर्थ एक ऑर्बिट में सन के अराउंड घूमता है, लेकिन वो ऑर्बिट किधर है नहीं दिखता। ऑर्बिट हवा है, दिखता है क्या? नहीं, हवे में ऐसे ऐसे घूमता है बस, उसे हम ऑर्बिट कहते हैं। तो वैसे ये पार्टिकल हवा में रखा हुआ है रियलिटी में। भाई ये लाइन क्या होता है? ये लाइन रियल में एग्जिस्ट ही नहीं करता है, ये लाइन जैसी कोई चीज होती ही नहीं है, कसम से कह रहा हूं, नहीं होता। ये जस्ट ऐसे ही समझने के लिए तुम्हें बताया कि हाँ भाई एक यूनिट बन गया है, ऐसे बहुत सारे यूनिट यहां पे हैं, समझा ना अच्छे से। तो ये जो लाइन है इसे फिलहाल हम एजेस कहते हैं, समझा। तो स्पेस जो है इन, इस, इस पूरे खाली जगह में ऐसे ऐसे पार्टिकल इस तरह से अरेंज हैं। ये अरेंजमेंट समझ रहा है, मतलब जस्ट ऐसे ऐसे पार्टिकल अरेंज किया हुआ है, ये अरेंजमेंट है। इसी arrangement of particle in three dimension, फिर से रिपीट करता हूं, this arrangement of particle in space in three dimension is called as, is called as, is called as, बोलो ना यार, क्रिस्टल लैटिस, क्रिस्टल लैटिस। समझा? क्रिस्टल लैटिस क्या है? क्रिस्टल लैटिस समझ गया, बहुत बढ़िया। अब देखो अच्छे से, खाली जगह में सारे पार्टिकल अरेंज्ड हैं और ये छोटा सा यूनिट है पूरे शक्कर का, ध्यान देना अच्छे से। यहाँ तो छोटे छोटे पार्टिकल अरेंज हैं, this is the crystal lattice. Space में खाली जगह में ये पूरे पार्टिकल अरेंज थे। अब देखो जरा ध्यान से, ये क्रिस्टल लैटिस में, इस क्रिस्टल लैटिस मतलब, अब लैटिस एक नया वर्ड है ना, तो हमें लगता है कुछ तो होगा, कुछ नहीं है। क्रिस्टल लैटिस मतलब एक स्पेस जहां पे हमारे पार्टिकल्स अरेंज्ड हैं, थ्री डायमेंशन में अरेंज हैं, थ्री डी स्ट्रक्चर बना रहे हैं, एक स्ट्रक्चर बना रहे हैं विच इज क्रिस्टल स्ट्रक्चर और क्रिस्टल सिस्टम, समझा, या क्रिस्टल लैटिस कह दो फिलहाल के लिए। चलो आगे बढ़ते हैं। अब ये स्पेस ही हमारा लैटिस है, क्रिस्टल का लैटिस है, क्रिस्टल का लैटिस, लैटिस मतलब खाली जगह है जहां पे पार्टिकल अरेंज होने वाले हैं। तो ये पार्टिकल अभी मान लो यहां पे सपोज that, सपोज दैट पार्टिकल आया नहीं है, यहां पे ना एक स्पेस है जस्ट जहां पे पार्टिकल आ सकता है। मान लो अभी पार्टिकल आया नहीं है, यहां पे देखो पार्टिकल अब आ गया, तो ये पॉइंट है ना, तो इसे हम कहेंगे क्रिस्टल पॉइंट या लैटिस पॉइंट, इसे हम कहेंगे लैटिस पॉइंट। तो लैटिस मतलब खाली जगह होती है ना, स्पेस होता है ना जहां पे पार्टिकल आ सकते हैं। तो जब पूरा क्रिस्टल बनेगा तो वो क्रिस्टल लैटिस है, एक ढांचा, एक स्ट्रक्चर। गांव में कभी ईंट बनाते हो, तुम्हारे गांव में कोई लेबर का वहां पे कोई काम करता होगा तो वो ईंट बनाता है, ब्रिक्स, तो ब्रिक्स का बॉक्स होता है, उधर मिट्टी डालने का, तो फिर ब्रिक्स बन के निकल के आती है। गांव कभी गए हो, शहर में घूम रहे हो, तो वो ढांचा, वो स्ट्रक्चर, वो skeleton, that skeleton, that space is nothing but the lattice. अब क्रिस्टल का स्केलेटन है तो क्रिस्टल का लैटिस है। अब उस स्केलेटन में जहां पे पार्टिकल हम रखने वाले हैं, रखने वाले हैं, तो वो पॉइंट को लैटिस पॉइंट बोलेंगे। अब यहाँ पे देखो पार्टिकल बैठ गया, अब पार्टिकल आ गया लैटिस पॉइंट में, खाली जगह में पार्टिकल आ गया, लैटिस पॉइंट समझ गया, ये भी समझ गया, क्रिस्टल, क्रिस्टल लैटिस समझ गया, ये पूरे क्रिस्टल के स्पेस को क्रिस्टल लैटिस, उस पर्टिकुलर पॉइंट को लैटिस पॉइंट समझ गया अच्छे से, बहुत बढ़िया। अब आप मुझे बताओ, ये जब पॉइंट यहाँ पे सारे के सारे पार्टिकल्स पॉइंट में आके बैठ गए, लैटिस पॉइंट में पार्टिकल हमेशा बैठते हैं, लैटिस पॉइंट में पार्टिकल हमेशा बैठेंगे, तो पार्टिकल्स आ गए, क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन गया ये। अब ये क्या बन गया, क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन गया। पहले खाली जगह थी ना, मान लो कुर्सी बनी, ऐसे एक चेयर है, एक चेयर है, चेयर खाली है अभी, तो मैं बोलूँगा चेयर लैटिस है, वो खाली है ना, स्पेस है, और जिस जगह पे मेरे को बैठना है वो लैटिस पॉइंट है, और मैं पार्टिकल हूँ, मैं जाके बैठ जाऊँगा, लैटिस पॉइंट में पार्टिकल आ गया, वो कुर्सी का स्ट्रक्चर बन गया कि मैं बैठा हुआ हूँ चेयर में, तो क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन गया जैसे ही पार्टिकल आ गया, तो समझा, क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन गया, समझा अच्छे से। अब आप मुझे बताओ कि जो ये क्रिस्टल स्ट्रक्चर है, ये सेम क्रिस्टल स्ट्रक्चर ऐसे बहुत बार इधर पे रिपीट हो रहा है ना, ऐसे बहुत बार इधर पे रिपीट हो रहा है ना, ऐसा हजारों बार रिपीट हो रहा है, तो this repeating crystal structural unit is nothing but the unit cell. तो मतलब indirectly this is the crystal lattice. जब खाली था, जब पार्टिकल्स आ गए तो क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन गया, और वही क्रिस्टल स्ट्रक्चर बार बार बड़े क्रिस्टल में, बड़े क्रिस्टल में रिपीट हो रहा है, तो that repeating unit is nothing but the unit cell. तो इनडायरेक्टली सब सेम है। समझ में आ गई बातें? Hello everyone, everything is cleared? बोलो फटाक से, क्लियर हो गया सब कुछ? बोलो, सब कुछ क्लियर हुआ पक्का? किसी को कोई डाउट? बहुत बढ़िया। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी थी। मतलब कि इतना चिम-, सिंपल सा है कि मैं तुमको ना एक आसान भाषा में बता दूँ एक बार और, कि मान लो अगर, मान लो अगर, हट जा भाई, मान लो अगर सिंपल सा ये समझ जाओगे ना, पूरा चैप्टर समझने में आसानी होगी और हर क्वेश्चन कर पाओगे। मुझे एमसीक्यू कराने में एक भी टाइम नहीं जाएगा, और वैसे भी कल का लेक्चर तो मुझे लेना ही पड़ेगा क्योंकि पैकेजिंग एफिशिएंसी के अंदर बहुत टाइम जाने वाला है। तो देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ। तो ये मेरा एक क्रिस्टल है, ये मेरा क्रिस्टल है, ठीक है, एक क्रिस्टल है ये। अब इस क्रिस्टल के अंदर ना कैसे पार्टिकल्स बैठे हुए हैं, तो ये मैं पार्टिकल नहीं बना रहा हूँ, मेरे पास थ्री डी नहीं है ना, थोड़ा समझो, ठीक है, मैं पार्टिकल नहीं बना रहा हूँ, ध्यान देना अच्छे से। ये एक खाली जगह, एक खाली पॉइंट है जहाँ पे पार्टिकल आके बैठ सकता है, ये खाली जगह है, ये खाली जगह है। फिर इसी तरीके से ध्यान देना, ये एक खाली जगह है, ये एक खाली जगह है, ये एक खाली जगह है, ये एक खाली जगह है। अब ना ये तुम्हें कुछ अजीब दिख रहा होगा, देखो ऐसे ही पार्टिकल होता है। अभी इसी में मैं डायमेंशन दिखा सकता था तुम्हें, ये डायमेंशन दिखा दिया, अब लेकिन इसको तुमको समझाने के लिए मैं इसमें कुछ लाइन बना देता हूं, समझा? समझा अच्छे से? मैं इसमें कुछ लाइन बना देता हूं, तब तुम्हें प्यारा दिखेगा ये। Are you getting my point और नॉट? देखो कितना अच्छा दिखेगा अब तुम्हें ये, समझा? अब अच्छा दिख रहा है। तो देखो ये एक खाली जगह है, अभी कुछ बनाया मैंने नहीं, इसमें कुछ नहीं है, खाली जगह है। This is the crystal lattice. Crystal lattice मतलब कि ये वो जगह है जहां पे क्रिस्टल बनने वाला है। अब मैं इसमें पार्टिकल डालने जा रहा हूं। अब देखो मैं पार्टिकल्स डालने जा रहा हूं, तो मैंने यहां पे पार्टिकल्स डाल दिए। देखो मैंने यहां पे पार्टिकल्स डाल दिए, सपोज that particles आ गया। तो जब पार्टिकल्स आ गया तो ये क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन गया, तो ये एक क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन गया। समझा? समझते चलो चीजों को। अब यही क्रिस्टल स्ट्रक्चर बार बार इस शक्कर के दाने में रिपीट हो रहा है ना, ये एक था, ऐसे दूसरा ऐसे ही सेम टू सेम, फिर तीसरा सेम टू सेम, चौथा सेम टू सेम, पांचवा सेम टू सेम। तो this repeating crystal structure is nothing but the unit cell. अब समझा? अब समझ में आया? This repeating structural, uh, crystal structure is nothing but the unit cell. पक्का क्लियर हो गया? याद है तो आबाद है, भूल गए तो बर्बाद है। तो हमेशा अब आपको सब कुछ समझा होगा। अच्छा, अब ये जो खाली जगह था, ये जो पूरा इस, ये शेप है, ये पूरा स्पेस था, स्पेस खाली जगह, तो इसमें ये पॉइंट भी तो खाली था ना, तो दिस खाली point is nothing but the lattice point. ये खाली पॉइंट जिसमें हमने पार्टिकल भर दिया था वो लैटिस पॉइंट कहलाएगा। समझा? ध्यान देना अच्छे से। जो पार्टिकल मैंने डाल दिया that is nothing but the basis, तो वो चीज को तुम बेसिस समझ लो। तो बेसिस और लैटिस मिला करके क्रिस्टल स्ट्रक्चर बनता है, यही तुम्हारे बुक में दिया हुआ है। Lattice plus basis is nothing but the crystal structure. ये क्लियर हो गया ना, अब पूरा फंडा क्लियर हो गया होगा। अब तुम मुझे बताओ कि पैकेजिंग एफिशिएंसी ऐसे ही बताया हुआ है ना, देखो ऐसे ही अरेंजमेंट है ना पैकेजिंग एफिशिएंसी के टाइम पे, यही सबसे हार्ड टॉपिक तुम्हें नहीं समझता होगा, ऐसा ही था ना, फिर ऐसे ही बीच में वॉइड आता है, यही सब कुछ ऐसे ही आता है ना। सोचो अब मजा आएगा पढ़ने में, लेकिन अब टाइम नहीं ना अपने पास, सीटी के तौर पे पढ़ना है। सोचो ये चीजें आपको समझ के रखना अच्छे से, समझा सब बच्चों को क्लियर? किसी को, किसी को कोई डाउट? सही है ना, समझ में आया कि नहीं समझ में आया? बोलो फटाक से। बहुत बढ़िया, चलो तो ध्यान रखना अच्छे से। तो यहां तक आज दस बज के बारह मिनट हो गया, बस इतना याद रख लेना कल ना। अब ये जो यूनिट सेल है ना, इसके टाइप्स होते हैं। अब इसके भी टाइप्स होंगे, प्रिमिटिव यूनिट सेल, फिर बॉडी सेंटर्ड, फिर फेस सेंटर्ड, फिर बेस सेंटर्ड। चार, चार टाइप्स ऑफ यूनिट सेल होते हैं।
अब इन चारों टाइप ऑफ यूनिट सेल के बारे में फिर हम पढ़ेंगे। अब यही जो पार्टिकल है ना, कभी पार्टिकल कॉर्नर पे तो फिक्स है, कभी फेस में यहां पे एक आएगा, कभी ऊपर आएगा, कभी साइड में आएगा, कभी बीच में आएगा। उस हिसाब से चार टाइप ऑफ यूनिट सेल बन गए। तो ऐसा ही बना है, बहुत चिंदी चैप्टर है, आसान चैप्टर है, ज्यादा तुम्हें सोचना नहीं है, बस तुम फर्स्ट टाइम ऐसा लग रहा है तुम पढ़ रहे हो, तुमने कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं किया, तो ऐसा हुआ है। समझ रहे हैं मैं तुम्हें क्या कह रहा हूं? क्लियर है बातें? तो बस इतना ध्यान रखो अच्छे से, बाकी कोई भी तुम्हें डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है? तो किसी को कोई डाउट है बोलो। यहां तक आज सबको समझा। कल ना मैं बहुत से न्यूमेरिकल लूंगा। आज तुमको मैंने देखा कि तुम्हारा बेसिक ही क्लियर नहीं है आज। चलो ठीक है, मजा आया पढ़ने में, आज बहुत मजा आया। कैसा लगा? मैं जानता हूँ रात हो गई ना, दस बज के दस मिनट क्रॉस हुआ, तुम सब भाग जाते हो, और बायो का लेक्चर भी था तो मेरे को वो भी लेना था, लेकिन मुझे इतना भरोसा है कि तुम्हें पढ़ के मजा बहुत आया है। मेरी हालत देख रहे हो, चार घंटे से लगातार पढ़ा रहा हूँ मैं, तो लगातार बोलते जा रहा हूँ। अभी जाके मुझे खाना खाना है, फिर रात का बहुत सारा काम है। मेरा सॉफ्टवेयर वाला काम मैंने साइड में शिफ्ट किया है, सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर वाला काम नहीं चलाऊंगा तो फिर लफड़ा हो जाएगा। तो लेक्चर कैसा था आज का, अपना रिव्यू जरूर देना कमेंट में। बुरा रहेगा तो बुरा लिख देना, अच्छा रहेगा तो अच्छा लिख देना, तुम्हें कुछ और लगता है कि और करा दो तो वो लिख देना। हाँ, आप थोड़ा सेंस के साथ लिखना, ये मत कह देना कि पूरा बेसिक से नहीं बताया, सीटी का एग्जाम जाने वाले हो, तुमको मैं एटम क्या होता है ये थोड़ी बताऊंगा। हाँ, ट्वेल्थ का लेक्चर जब शुरू करूंगा ना तो देखना मक्खन बना दूंगा चैप्टर, ये गारंटी मेरी है। लेकिन बाकी का तो करना पड़ेगा ना, तो थोड़ा सा ध्यान रखो इतना, ठीक है। चलो, तो बाकी लेक्चर कैसा था एक बार बता दो, चैट सबके देख रहा हूं मैं। कैसा था लेक्चर, मजा आया पढ़ने में, कैसा महसूस हुआ, फीलिंग कैसे आई? और न्यूमेरिकल्स कल करेंगे पूरे के पूरे, न्यूमेरिकल मतलब न्यूमेरिकल वाले एमसीक्यू करेंगे कल, एक्स्ट्रा क्वेश्चन कराऊंगा। उसके पहले थोड़ा सा कॉन्सेप्ट तो बताने दो मेरे को, तो टाइम लगता है। तो मैं कल काम करूंगा, सीधे न्यूमेरिकल से शुरू करूंगा और उसके थ्रू मैं पूरा तुम्हें थियरी पढ़ा दूंगा। तो थोड़ा सॉलिड स्टेट हार्ड चैप्टर है, सॉल्यूशन में इतना टाइम नहीं जाएगा, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में इतना टाइम नहीं जाएगा, थर्मोडायनेमिक्स तो और इजी चैप्टर है, तो इन सब में इतना टाइम नहीं जाएगा जितना इतने इसमें जाता है। थोड़ा सब्र करना बस, ठीक है। तो कुछ चीज़ें जब हम शुरू करते हैं थोड़ी हार्ड जाती हैं, और उन हार्ड चीज़ों को मैंने बहुत सिंपल बनाने की कोशिश की है। मज़ा बहुत आया है तुम्हें, कल के लेक्चर में और मज़ा आने वाला है, तो सब लोग ज्वाइन करना अच्छे से, ठीक है। बहुत से बच्चे अचानक से आए होंगे, मेरे को देखे होंगे, मैंने बोला मैं ही Chemistry लूँगा। मैंने एक साल के पहले बीच में सभी टीचर्स को दे दिया ये सब्जेक्ट, और उस चक्कर में आज वो टीचर्स नहीं है मेरे साथ, तो फिर अब मेरे को खुद से लेना पड़ेगा। तो अगर ये ट्वेल्थ का लेक्चर होता ना, इसे और मक्खन बनाता एकदम डिटेल में फटाफट, ऊपर ऊपर से लिया अभी भी, सोचो अभी भी ऊपर ऊपर से लिया है पूरा ऐसे ही, क्योंकि उसमें भी मैंने बहुत चीजें बताने की कोशिश की है, सीटी ओरिएंटेड तरीके से लेक्चर लिया है। तुमने नोट्स बनाई होगी, जो यहाँ पे सिंसियर बंदा होगा वो बोलेगा कि हाँ हमको मजा आया है। अब जिनको मजाक जोक चाहिए तो फिर मैं यहाँ पे नहीं हूँ फिर, ठीक है। चलो फाइनली कोई ना, कल हम लोग बहुत से एमसीक्यू सॉल्व करेंगे इसी चैप्टर के ऊपर, इस चैप्टर को वाइंड अप करेंगे कल, अ, एट थर्टी को मैं शुरू करूंगा लेक्चर पक्का। आज टेक्निकल इशू हो गया थोड़ा सा, होते रहता है ना यार, आप समझो ना, तो ये चीज़ें हो गई। तो कोई ना, कल अपन लेक्चर फिर से करेंगे इसी चैप्टर को और एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। मैं जानता हूँ दस बज गया, तुम लोग को भूख लगता है, फिर सो जाते हो, मत सोया करो, ग्यारह बारह बजे तक पढ़ा करो। अभी मैं लेक्चर चाहूँ तो कंटिन्यू करूँ, मेरे पास इतना एनर्जी है, कोई इशू की बात नहीं है, बट तुम में से आधे भाग गए, सो गए, बारह सौ, सत्रह सौ, सत्रह सौ लोग थे, पाँच सौ चले गए, सो गए कि निकल लिए तुम लोग ने, ठीक है। तो ऐसा मत किया करो, ठीक है, कोई ना। तो जो सोएगा वो राजा कैसे बनेगा? वो तो मजे ले रहा है। सोएगा तो मजा करेगा, क्या बोल रहा हूं, सोएगा तो मजा करेगा, और अगर लड़ेगा तो राजा बनेगा। याद है, समझ में आया? सोएगा तो मजा करेगा और अगर लड़ेगा तो राजा बनेगा। राजा बनने का है कि मजा करने का है, डिसाइड तुमको करने का है। Okay, so finally guys, bye bye, take care. मिलेंगे कल इसी तरीके से एट थर्टी को, उसके पहले लेंगे BIOLOGY और बाकी के लेक्चर फिजिक्स वगैरह के कंटिन्यू ऐसे ही होते रहेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, love you a lot, bye bye, thanks a lot for your love and support, good night. <laughs> हाँ नोट्स भेजता हूं मैं, नोट्स भेजता हूँ, ठीक है, नोट्स भेजता हूँ। बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। अरे कट आइला अभी तक।